जी नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी खास कार्यक्रम प्राइम डिबेट। इसमें आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश की राजनीति वो राजनीति है जो हमेशा देश में चर्चा बनी रहती है, क्योंकि यहाँ पर जो भी होता है उसका सीधा सीधा असर पूरे देश पर होता है। यहाँ पर चर्चा भी होती है, मामले भी होते हैं, विवाद भी होते हैं, सक्रियता भी होती है, जांच भी होती है और जब छापे भी पड़ते हैं तो जो असर होता है वो पूरे देश में होता है। चर्चाएं गर्म होती रहती है। यहाँ तक कि कई मामलों पर ऐसा होता है कि दूसरे जो प्रदेश हैं, दूसरे जो क्षेत्र हैं, वहाँ के नेता भी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना शुरू कर देते हैं। हालांकि जो उत्तर प्रदेश है सबसे बड़ी आबादी वाला राज्य है और यहाँ पर जो घटनाक्रम घटता है तो उसका सीधा सीधा असर केंद्र की राजनीति पर भी होता है। यहाँ पर समय समय पर अलग अलग विवाद चलते हैं, कभी धार्मिक विवाद चलते हैं, कभी ज्ञानवापी विवाद आ जाता है, कभी श्री कृष्ण जन्मभूमि ईदगाह विवाद आ जाता है। तमाम तरह के यहाँ पर मामले चर्चा बने रहते हैं और बनी रहती है चर्चा में राजनीति भी। आज जो मामला है, जो मुद्दा है, वो मुद्दा बहुत अहम है, क्योंकि योगी सरकार 37 साल पुराने मिथक को तोड़कर जब सत्ता में आई थी, 25 मार्च को जब योगी आदित्यनाथ ने दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में अपनी शपथ ली थी, उसके बाद से लगातार सक्रिय नजर आ रहे थे और समय समय पर अलग अलग रोड मैप के मुताबिक वो काम करते नजर आ रहे हैं। 100 दिन का, 3 महीने का, 6 महीने का, 1 साल का, इस हिसाब से उन्होंने रोड मैप बनाया है और समय समय पर समीक्षा भी कर रहे हैं और साथ ही साथ अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दे रहे हैं। हालांकि हर सरकार में कुछ ना कुछ ऐसा जरूर होता रहता है कि जो सामने आता है उससे स्पष्ट होता है सरकार कहीं ना कहीं कुछ गलत भी कर रही है, पर कहीं ना कहीं सरकार के बेहतर काम के परिणाम भी सामने आते रहते हैं। अब सरकार का काम बेहतर है, उस पर उंगली उठाना या अच्छा नहीं है, उस पर आरोप प्रत्यारोप का दौर भी है, वो जारी रहता है। अभी हाल में योगी सरकार ने एक बड़ा आदेश दिया। उन्होंने कहा है जो उत्तर प्रदेश के जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसे हैं उनका सर्वे कराए, उनकी जांच की जाए, सर्वे किया जाए और मालूम किया जाए उनका वित्त पोषण कहाँ से हो रहा है, क्या क्या शिक्षा व्यवस्था में दिक्कतें हैं, अगर वहाँ पर कुछ कमियाँ हैं तो उनको दुरुस्त किया जाए, जो वेतनमान मिल रहा है उस पर भी देखा जाए अगर वेतनमान कम है और अगर वो मान्यता के योग्य है, वहाँ पर व्यवस्थाएं इस हिसाब से है कि मान्यता के योग्य है, श्रेणी हिसाब से है, तो उनको मान्यता भी दी जाए और शिक्षा का स्तर यहाँ पर ठीक किया जाए। यह आदेश दिया गया और कहा गया कि अक्टूबर तक इसको पूरा कर लिया जाए। 5 अक्टूबर तक का इसका समय दिया गया है और 25 अक्टूबर को सभी जिलाधिकारियों को इसकी रिपोर्ट मुख्यमंत्री को सौंपनी है। महत्वपूर्ण यहाँ पर दिशा निर्देश और महत्वपूर्ण कार्य यहाँ पर करते हैं क्या शिक्षा का कायाकल्प और साथ ही साथ मदरसे का सर्वे गैर मान्यता प्राप्त अहम मुद्दा है। इसी मुद्दे पर इस समय राजनीति गर्म हो गई है, क्योंकि यहाँ पर असदुद्दीन ओवैसी का कहना है कि जानबूझकर यहाँ पर उत्पीड़न किया जा रहा है। जो हैदराबाद से सांसद है वो हमेशा से ही उत्तर प्रदेश का कोई मामला होता है तो जरूर सक्रिय होते हैं, भले ही सक्रियता उनकी अन्य मामलों में नजर ना आए, जहाँ पर कोई बड़ा कांड हो जाए वहाँ भी सक्रिय नजर नहीं आते, वहाँ उनकी ट्वीट की राजनीति और वहाँ उनके बयान नहीं आते हैं। पर जब उत्तर प्रदेश में कुछ हलचल जरूर होती है तो वो हलचल में अगर असदुद्दीन ओवैसी का बयान ना आए तो फिर मान लीजिए आरोप प्रत्यारोप का दौर माना ही कैसे जाएगा। तो ओवैसी ने यहाँ पर बताया और कहा कि यहाँ पर एक प्रकार से परेशान किया जा रहा है, एक प्रकार से उत्पीड़न की शुरुआत की जा रही है इस आदेश के द्वारा। खैर, विपक्ष का काम है आरोप लगाना, प्रत्यारोप करना, और सत्ता पक्ष की काम है अपने बात को सही साबित करना। महत्वपूर्ण मुद्दा है, कुछ बयान सुनते हैं फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
ये सबसे पहली बात तो ये है कि ये मदरसे जो है वो madarsa बोर्ड के तहत रिकग्नाइज नहीं है। ये प्राइवेट मदरसे हैं जिनको स्टेट गवर्नमेंट या सरकार कुछ एड नहीं देती है, ना उनकी सर्टिफिकेट रिकग्नाइज करती है। तो वो अगर ख़ुद अपने मदरसे खोलकर चला रहे हैं, जैसे दारुल उलूम देवबंद है, मुबारकपुर में अशरफिया है, ऐसे कई बड़े बड़े मदरसे हैं डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट के, प्राइवेट मदरसे हैं जिनका ना सरकार से कुछ लेना देना है, ना सरकार उनको कुछ फंडिंग करती है। हाँ, जो madarsa बोर्ड के तहत रिकग्नाइज्ड हैं वो सरकार से उसका ताल्लुक है, गवर्नमेंट से। इससे ये क्यों सर्वे क्यों करा रहे हैं आप? मैं अगर madarsa खोलता हूँ तो अपने इस्लामिक तौर तरीक़े उनको सिखाने के लिए, इस्लामिक फ़िक़्ह सिखाने के लिए, उनको मौलाना बनाने के लिए, मुफ्ती बनाने के लिए, और स्टेट गवर्नमेंट से ताल्लुक़ ही नहीं है। और संविधान के आर्टिकल 30 के तहत मुझे एक फंडामेंटल राइट हासिल है कि मैं अपने मदरसे खोलूं, अपने पसंद के एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स खोलूं। इसमें सरकार क्यों मुदाखलत करेगी? आप सर्वे क्यों करना चाह रहे हैं? आपको इससे लेना देना क्या है? क्या आप उनकी तनख्वाह दे रहे हैं? जो madarsa बोर्ड के तहत मदरसे हैं उनकी तनख्वाह तो आप दे नहीं रहे हैं पिछले 4 साल से। ये मदरसे प्राइवेट मदरसे हैं, अनएडेड मदरसे हैं, और आर्टिकल 30 के तहत इसको कायम किया गया है।
देखिए, बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी पहल है और मैं उत्तर प्रदेश सरकार की इस पहल का welcome करता हूँ। मगर हमारे मदारिस अरबिया का बड़ा योगदान है हमारे मुल्क की आज़ादी में और हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में मदारिस अरबिया ने अहम जिम्मेदारी निभाई है, लिहाजा अहम भूमिका अदा की है। लिहाजा मदारिस अरबिया को शक की निगाह से देखना मेरे ख्याल से गलत है। अगर तो कुछ मदरसे सरहद पे बॉर्डर्स के इलाके में हैं और कहीं से केंद्र सरकार हो या प्रादेशिक सरकारें हों, उनको कोई रिपोर्ट्स मिल रही है तो उनको चिन्हित करना चाहिए है, क्योंकि मैं भी कई मदारिस अरबिया का जिम्मेदार हूँ। लिहाजा मैं बहुत जिम्मेदारी से ये बात कह रहा हूँ कि एक ही लाठी से सबको नहीं हाँका जाता है। ज़रूर सरकार सर्वे कराए, ज़रूर सरकार देखे कि जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, मगर एक चीज़ है शिक्षा एक चीज़ है सियासत, शिक्षा और सियासत दोनों को एक में मिलान नहीं एक चीज़ है, दोनों का मिलान अच्छी चीज़ नहीं है। शिक्षा अलग रहे, सियासत अलग रहे। अगर एजुकेशन के अंदर सियासत दाखिल हो जाती है तो शिक्षा का बेड़ा गर्क हो जाता है, चाहे वो धार्मिक शिक्षा हो, चाहे वो कोई भी शिक्षा हो।
पिछले 7 वर्षों से नई मान्यता नहीं हो रही है, क्योंकि मान्यता में बड़ी गड़बड़ियाँ थी। तमाम लोग जो है पेपरों पे मान्यता चला करके मदरसों को चला रहे थे, लेकिन जब से पोर्टल बना, तमाम मदरसों की उसमें फीडिंग हुई, सब मदरसे पटरी पे आ गए और सारी चीज़ें सुचारू रूप से चलने लगी। बहुत से अनुदान मदरसे हैं, बहुत सारे मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, लेकिन इन 7 वर्षों में बहुत सारे मदरसे अब पूरे प्रदेश में खोले गए हैं। निश्चित रूप से प्रदेश की आबादी बढ़ रही है, प्रदेश के बच्चे भी बढ़ेंगे, बच्चे पढ़ने कहाँ जाएंगे, लोगों ने मदरसे खोले हैं, लेकिन चूंकि यहाँ मान्यता न होने से वो क्लैरिटी नहीं हो पा रही है कि कौन से मदरसे किस रूप में काम कर रहे हैं। हम चाहते थे और इसलिए हमने बोर्ड में प्रस्ताव लाया, बोर्ड ने उसको फैसला करके शासन को भेजा कि इन मदरसों के जो मान्यता प्राप्त मदरसे नहीं हैं वो मान्यता चाहते हैं। हमारे ऊपर भी दबाव है कि आप मान्यता शुरू करिए, तो हम चाहते हैं कि उनकी एक तादाद, उनकी एक संख्या हमें एक्चुअल रूप में मालूम हो जाए कि वो मदरसे इन 7 वर्षों में नए बने हैं, उनमें बच्चे पढ़ रहे हैं, उनमें क्या स्ट्रक्चर है, किस तरह का उनके कमरे हैं, फर्नीचर है, उनके पास सोर्स ऑफ इनकम क्या है। इन सब चीज़ों को आने के बाद हम फिर फैसला लेंगे कि उन मदरसों को कैसे अपने बोर्ड से जोड़ा जाए।
अभी आपने बयान सुने, इस चर्चा को शुरू करते हैं। चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए मौजूद हैं इस समय गजेंद्र त्रिपाठी जी, सवर्ण महासंघ से अपनी राय रखेंगे। प्रवक्ता भाजपा के रूप में कंचन द्विवेदी जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। विवेक पांडे सपा नेता के रूप में हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपका स्वागत है। अंकुर सक्सेना प्रवक्ता आरएलडी के रूप में जुड़ चुके हैं हमारे साथ, अंकुर भाई आपका बहुत स्वागत है। और मुस्लिम स्कॉलर के रूप में आमिर भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आमिर भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है समय देने के लिए। तो जो पहला जो हमारा सवाल रहेगा वो कंचन जी से रहेगा। कंचन जी, अच्छी पहल है और यहाँ पर अगर गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को अपग्रेड किया जा रहा है, उनकी व्यवस्थाओं का यहाँ पर आकलन करने के साथ साथ उनको बेहतर किया जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि अगर उनकी श्रेणी इस लायक है कि वो उनको मान्यता दी जाए, उनको बेहतर और किया जाए, तो ये भी सरकार काम करेगी। पर इस पर जो राजनीति शुरू हो गई, इस पर क्या कहेंगे आप?
जी, देखिए ना,
रखने की बात करते हैं, विशेष तबके को पीछे रखने की, अपने ही जात के लोगों को पीछे रखने की बात करते हैं। मतलब ओवैसी जी जैसे नेता हमेशा ये सोचते हैं कि बस मुझे ही सब पढ़ा लिखा समझे, बाकी मदरसे में कोई भी सुविधा ना हो। जिस प्रकार से वो इस योजना का विरोध कर रहे हैं, सरकार की इतनी अच्छी योजना का विरोध कर रहे हैं, तो इससे यही समझ में आता है और हमारे विशेष भाई लोगों को भी समझना चाहिए कि ये जो आपके नेता हैं वो तथाकथित नेता हैं और वो सोचते हैं कि कोई भी इस तरीके से जान ना पाए, पढ़ ना पाए, लिख ना पाए, जिससे कि वो हमेशा उनको बेवकूफ बनाते रहे, वो जैसा कहें आप वैसा करते रहे, आप हमेशा कट्टरवादी होते रहे, अपने ही देश के खिलाफ होते रहे और वो सारी गतिविधियों में शामिल होते रहे जो आतंकियत के लिए यूज की जाती हैं।
जी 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 जी
और आपसे जो कहा जाए इस तरीके से आप काम करें, आपके हाथों में पत्थर देने का काम यही जैसे ऐसे ही नेता करते हैं जो लोग चाहते हैं कि आप मदरसों में ना जाएं, मदरसे जो आपके हैं वो बहुत अच्छे से सक्षम ना हो पाए, उनमें विज्ञान ना पढ़ाया जाए, उनमें गणित ना पढ़ाया जाए, उनमें कोई बहुत अच्छी महत्वपूर्ण सुविधाएं ना हो। और एक बात, ये जो अभी अभी मैंने सुना उनका बयान, वो बहुत ही गंभीरता से ना लेते हुए बहुत ही हल्केपन से उन्होंने बोल दिया कि मान्यता की क्या आवश्यकता है। अरे भाई, उत्तर प्रदेश या फिर सरकार भारत में कोई भी ऐसा स्कूल नहीं है जहाँ पर मान्यता ना हो, और जो मान्यता नहीं होती है वो सही नहीं माना जाता। तो फिर मदरसों में भी क्या दिक्कत? <coughs> मदरसे भी वो होने चाहिए जिनमें मान्यता प्राप्त हो, जिनमें सरकार का संतुलन हो, जिनमें सरकार को सारी बातें पता चले कि कहाँ पर क्या चीजें हो रही हैं और जो कमियां हैं वो सरकार पूरी करे।
जी
तो ये सारी जिम्मेदारी सरकार की होती है, किसी सरकार के दायरे में ये सारी चीजें आनी चाहिए जिससे कि बच्चे को कोई प्रॉब्लम ना हो, स्कूल में मूलभूत सुविधाएं हो।
जी जी
इन सारी चीजों को देखते हुए तो बहुत अच्छा कदम है। और यही योगी जी ने बोला था कि भाई जो मान्यता हो जाएंगी तो फिर हमें बस बताइए।
जी
उन्होंने इतना ही पूछा कि किसका नाम कहाँ से लिंकअप है, नाम क्या है, पता क्या है, कहाँ चल रहा है, कौन चलाने वाला है।
जी जी
और एक बात विशेष विशेष रूप से, क्योंकि मदरसे कुछ ऐसे पाए गए हैं गौरव जी, जैसे कि एमपी के मदरसे की मैं बात करूं तो वहां पर पीएफआई से जुड़े हुए लिंक पाए गए, तो उसको हटाया गया, उसको तोड़ा गया और पूरा का पूरा सिस्टम ही मदरसे का हटा करके प्रबंधक को जेल में डाला गया, वो भी जेल में है।
जी जी जी
तो इन सारी चीजों से समझ में आना चाहिए कि हमारे देश के जो विशेष भाई हैं वो कहीं ऐसी गतिविधियों में ना जा सके, ऐसी परंपराओं में ना जा सके, वो विज्ञान पढ़ सके, वो गणित पढ़ सके, वो सब्जेक्ट में आ सके।
जी जी जी
इसलिए विज्ञान और गणित को पढ़ाने का भी आदेश दिया गया है मदरसों में आदरणीय योगी जी के द्वारा, और व्यवस्था ठीक हो सके ये आदेश दिया गया, और मान्यता हो सके ये आदेश दिया गया।
जी
तो एक बहुत ही अच्छी पहल है। मुझे लगता है सारे जो भारत के विशेष तबके के लोग हैं, हमारे भाई लोग हैं, उनको इसके साथ होना चाहिए जिससे कि आपके बच्चे पढ़ सके, अच्छी शिक्षा ले सके और वो गलत गतिविधियों की तरफ ना जा सके, वो अपने लिए अच्छा सोच सके।
जी जी ठीक है, ठीक है, ठीक है जी। हमारे साथ नेता सपा के रूप में विवेक पांडे जी हैं। पांडे जी, यहाँ पर सरकार का अहम कदम, और सबसे पहले जब इस अहम कदम उठाया तो सबसे पहले दर्द जो झलका है वो झलका है असदुद्दीन ओवैसी का। हालांकि उत्तर प्रदेश से कोई मामला होता है सबसे पहले असदुद्दीन ओवैसी यहाँ पर बयानबाजी करते हैं और यहाँ पर समय समय बयान देते रहते हैं। क्या मानते हैं samajawadi party क्या पक्ष है इस कदम को लेकर?
देते हुए अपनी बातों को अनुमोदन के साथ रखता हूं।
जी जी
किसी भी मदरसे का, किसी भी सांस्कृतिक धरोहर का या किसी भी विद्यालय, शिक्षा, पठन पाठन या शास्त्र विज्ञान से जुड़े ग्रंथों का आधुनिकीकरण करना मतलब ये है कि उसको नई पीढ़ी के साथ जोड़ने का एक प्रयास करना, ये मैं कहीं से भी अनुचित नहीं मानता, samajawadi party से कहीं से अनुचित नहीं मानता।
जी जी।
आपको याद होगा कि यूपी सरकार ने 27,555 अंशकालिक अनुदेशकों की सैलरी 7 से बढ़ा करके 9,000 कर दी थी हमारे समय में, और हमारी बढ़ाई सैलरी को जब अखिलेश यादव जी ने 22,000 तक करने का काम किया तो उसको आदरणीय योगी जी ने 10,000 पे ला करके पटक दिया था।
जी जी जी।
9,000 के आसपास सैलरी कट के आ रही थी और अनुदेशकों ने इस बात का विरोध किया था कि इस सैलरी से भरपेट खाना भी संभव नहीं है।
जी जी बिल्कुल।
मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपको वो प्रकरण भी याद दिला दूं जब 15 दिसंबर 2016 को 4000 उर्दू शिक्षक भर्ती निकली थी और उसके बाद उसकी काउंसलिंग इन्हीं की सरकार में होनी थी, जिसका कि नोटिफिकेशन भी आया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, ये मामला इन्होंने लटका दिया।
जी जी
बिना किसी भ्रष्टाचार के, बिना किसी घोटाले के, बिना किसी जांच के इन्होंने उस भर्ती को रोकने का काम किया।
जी।
और उसके बाद ये मामला single bench, double bench, contempt, उसके बाद लगातार सीधे सीधे भर्ती निरस्त का इन्होंने घोषणा कर दी।
जी।
तो मेरा कहना है कि देखिए, आज एक बड़ी अच्छी बात आई उत्तर प्रदेश के सामने भी, आपने देखा होगा 73 अधिकारियों को जवाबदेही तय करते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने नोटिस जारी की है।
जी जी।
ये बात योगी जी को थोड़ी बहुत देर से समझ में आई, लेकिन ये बात हम पहले कार्यकाल से आपके टीवी चैनल पे भी कई बार डिबेट में कई अलग अलग प्रवक्ताओं के सामने रख चुके हैं कि अधिकारियों पे निर्भरता योगी जी के उद्देश्यों पे पतीला लगाने का काम कर रही है।
जी जी बिल्कुल।
और ये बहुत अच्छी बात है, मदरसों का आधुनिकीकरण अगर करना चाहते हैं बिल्कुल करें, कोई रोक नहीं रहा है।
हम्म
अगर उसमें अवैध मदरसे चल रहे हैं तो बिल्कुल उनको अगर आप चाहें तो मुख्य परिधारा से जोड़ने का काम करें, बिल्कुल ये तो सरकार अपना निश्चल निर्णय लेगी।
हम्म
लेकिन मुझे लगता है कि कैसे आप मदरसों का आधुनिकीकरण करेंगे जबकि आपके देखने के चश्मे में ही जब आप चुनाव आते हैं, मंच पे चढ़ते हैं तो आपको जालीदार टोपियां दिखने लगती है, मुल्ले दिखने लगते हैं, इस तरह के शब्दों का आप संबोधन करते हैं, ये बात भी आप भूल नहीं सकते।
जी।
निष्पक्षता अगर आपके कार्यप्रणाली में है तो बिल्कुल स्वागत है।
जी
आप इस कदम से अगर किसी का विकास होता है तो samajawadi party तो हमेशा विकास की राजनीति करती आई है, विकास की बात करती आई है, विकास की परिधि से उत्तर प्रदेश को जोड़ते हुए देखना चाह रही है, बिल्कुल कीजिए, हम भी सहयोग करेंगे।
जी हम्म दिव्या भाई, यहाँ निष्पक्षता की बात क्यों कर रहे हैं आप भाई? निष्पक्षता सरकार निष्पक्ष कारोबार नहीं करेगी क्या यहाँ पर?
मैं तो बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपको कह रहा हूं ना कि निष्पक्षता का सवाल कब उठता है, जब आप राजनीति के उस दौर में चले जाते हैं, जब चुनाव आते हैं, तब आपकी भाषा शैली एक विशेष वर्ग के लिए बदल जाती है।
अच्छा जी।
ये कोई मैं नहीं कह रहा, ये कई भाषण भाजपा के बड़े बड़े नेताओं के ऐसे आपको मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म पे भी मिल जाएंगे जिसमें उन्होंने एक धर्म विशेष के लिए किस तरह के शब्दों का संबोधन किया।
अच्छा। हम्म जी।
और योगी जी भी कोई अछूते नहीं है।
हम्म
योगी जी का भी इतिहास अगर आप देखेंगे, जब वो मुख्यमंत्री नहीं हुआ करते थे अपने सांसद कार्यकालीन में, उन्होंने इस तरह के शब्दों का उनके ऊपर तो जिस तरह की धाराएं लगी थी या जो भी मामले थे, आपको सबको पता है, वो सार्वजनिक है, पटल पे है आप तो।
जी जी
अब तो सोशल मीडिया पे आप गूगल पे जाके सब कुछ निकालिए, 2 मिनट में सबके एफिडेविट से लेके सबकी जन्म कुंडली निकल आ रही है। तो मेरा सिर्फ इतना कहना है, अगर उद्देश्य निष्पक्ष है तो samajawadi party विकास की धारा में आपका स्वागत करती है, और अगर आप केवल और केवल बयानबाजी करेंगे कागज पे बैठ के, तो जिस तरह से आपने 73 अधिकारियों के ऊपर जवाबदेही तय करते हुए आपने एक नोटिस जारी की है, तो मुझे लगता है कि ये भी कहीं पतीला ना लग जाए आपकी योजना को, तो इसके लिए आपको मॉनिटरिंग करनी पड़ेगी स्वयं व्यक्तिगत रूप से जमीनी स्तर पर उतर के।
samajawadi party स्वागत करती इस कदम का?
बिल्कुल स्वागत करेंगे। अगर विकास की परिधारा से किसी भी धर्म के लोगों को जोड़ा जा रहा है तो samajawadi party को इसमें क्या आक्षेप है भाई?
ठीक है जी। तो असदुद्दीन ओवैसी को क्या दर्द हो रहा है भाई विवेक भाई?
असदुद्दीन ओवैसी को जो दर्द हो रहा है, असदुद्दीन ओवैसी के पार्टी के प्रवक्ता बताएंगे या वो स्वयं बताएंगे?
जी
भाई उनकी तो राजनीति विकास को छोड़ करके एक धर्म विशेष के आडंबर से जुड़ी हुई है ना। आज तक उन्होंने इस धर्म के ही लिए क्या कर दिया असदुद्दीन ओवैसी ने, यही बता दें।
हाँ
वो हैदराबाद के बाहर अगर उन्होंने कोई विकास का कार्य कहीं किया हो तो बता दें। हम तो samajawadi party के लोग हैं, हम तो हमेशा विकास की बात करते हैं। मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र तक समाजवादी कार्यकर्ता जो है हमेशा गरीब दबे शोषण लोगों की मदद करते आए हैं, और इस बात को हमें प्रमाणित करने की आवश्यकता नहीं है।
ठीक है जी
सबसे बड़ी बात यह है, आज भारत जिस दिशा और दशा में चल रहा है, ये बहुत जिम्मेदारी है राजनीतिक दलों की भी कि वो अब विकास की मुख्य धारा से लोगों को जोड़ने का काम करें, न कि केवल राजनीतिक द्वंद्व में फंसे रहें।
जी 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 ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है भाई। हमारे साथ मुस्लिम स्कॉलर के रूप में आमिर साबरी भाई जुड़े हुए हैं। आमिर भाई, महत्वपूर्ण कदम असदुद्दीन ओवैसी के बयानबाजी, उसके बाद विवेक भाई का कहना है कि हम इस कदम का स्वागत करते हैं। क्या मानते हैं जो कदम है सरकार का ये बेहतर है और किस तरफ जाएगा?
बहुत शुक्रिया आपका गौरव जी कि आपने इस चर्चा में मुझे शामिल किया। देखिए, अभी हमारी कंचन जी कह रही थी सर्वे योजना, तो <laughs> पहले तो मुझे हंसी आई इनकी बात पे कि ये सर्वे ये कौन सी योजना है और इसके पीछे क्या मंशा है योगी जी की या उत्तर प्रदेश सरकार की।
जी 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 जी
देखिए, मोदी जी जब सत्ता में आए थे तो उन्होंने कहा था कि हम मुसलमानों के एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में कंप्यूटर देखना चाहते हैं।
जी हाँ ठीक
आज 9 सालें हो गई गौरव जी, कितने मदरसों में और कितने मुसलमानों के हाथ में उन्होंने कुरान के साथ कंप्यूटर दिया है, उसकी कोई सूची अगर कंचन जी के पास हो तो बताएं।
हम्म हम्म हम्म
दूसरी बात बड़ी, उत्तर प्रदेश सरकार में दूसरा योगी 2 सरकार चल रही है, छठा वर्ष चल रहा है सरकार का, तो एक भी मदरसे की मान्यता नहीं दी।
जी जी हम्म
आधुनिकीकरण के नाम पर मदरसे को 3 टीचर दिए गए, आज 4 साल से उनकी तनख्वाह नहीं मिली है।
हम्म हम्म
ये किस तरीके का सुविधाएं देना चाहती हैं, किस तरीके का और आधुनिकीकरण करना चाहती हैं, ये समझ से परे है हमारे।
ठीक
तीसरी बात, इन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बीच में कह दी थी कंचन जी ने कि योगी जी, देखिए योगी जी हमेशा जब चुनाव आता है तो कभी लव जिहाद की बात करते हैं, कभी मदरसे की बात करते हैं, कभी पाकिस्तान की बात करते हैं, कभी औरंगज़ेब को पैदा कर देते हैं।
हम्म हम्म
तो ये इनके जब जब चुनाव समय करीब होता है तब तब इस तरीके के इनके हरबे इस्तेमाल करते हैं, ये एक हथकंडे जिसको कहना चाहिए हिंदी में, हथकंडे इस्तेमाल करते हैं।
हम्म
उसी हथकंडे होता है, ये भी एक राजनीतिक स्टंट है कि मदरसे का सर्वे होगा।
हम्म।
अब सर्वे आप किस बात का करना चाहते हैं, पहली बात तो आप हमें ये बता दीजिए।
जी
सर्वे जो आपकी जिनको मान्यताएं मदरसों को मिली हुई वहाँ तो कोई सुविधाएं आप दे नहीं रहे, वो सब उन्हें अपने आप करना पड़ता है। और जो मदरसे प्राइवेट चल रहे हैं वो कौम के चंदे से चलाते हैं। गौरव जी, ये तो आप भी जानते हैं कि आप भी जर्नलिस्ट हैं, सड़क पर रहते हैं, मैं भी सड़क पर रहता हूँ।
जी बिल्कुल। जी
तो जितने भी प्राइवेट मदरसे हैं 99% नहीं बल्कि 100% कौम के चंदे से चलते हैं, या जो रमज़ान में मुसलमान ज़कात निकालते हैं वो पैसा मदरसों में जाता है, बाकी कोई विदेशों से तो पैसा आता नहीं है।
जी। हम्म हम्म हम्म
किस बात का सर्वे करना चाहते हैं और वजह क्या है?
हम्म।
सर्वे आप करिए, स्वागत है, मैं भी इसका विरोध नहीं करता हूं, लेकिन इसके पीछे आपकी मंशा क्या है?
अच्छा।
आप एक समाज को मैसेज दे रहे हैं कि देखो मैं मुस्लिम समाज को टारगेट कर रहा हूं, परेशान कर रहा हूं। बाकी ईमानदारी की बात यह है कि धरातल पर आप कुछ नहीं देना चाहते। और जहां तक हमारे सपा प्रवक्ता ने एक बात कही कि योगी जी के बारे में, तो योगी मुझे अच्छी तरह याद है कि samajawadi party में भारतीय जनता पार्टी में कोई ज़्यादा अंतर नहीं समझता है किसी भी तरीके से।
अच्छा जी।
हाँ, क्योंकि यही योगी जी को योगी जी बनाने वाले माननीय मुलायम सिंह जी हैं, जब उत्तर प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री थे और योगी जी के ऊपर जेल में जाने की नौबत आई तो उन्होंने रातों रात डीएमएसपी का ट्रांसफर करके योगी जी को बचाया, ये भी मुझे अच्छी तरह याद है।
हम्म। अच्छा
तो मैं नहीं समझता हूं कि समाजवादी, और अभी भी देखिए आमतौर पर सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल फोटो वीडियो भी हुई है और फोटो भी हुई कि हर महीने डेढ़ महीने में योगी जी के यहाँ मुलायम सिंह और अखिलेश जी चले जाते हैं, और जब कभी होता है तो मुलायम सिंह के यहाँ योगी जी भी चले जाते हैं। तो मैं नहीं समझता कि सपा, samajawadi party और भारतीय जनता पार्टी में कोई बहुत बड़ा अंतर है या फ़र्क है।
जी बिल्कुल।
देखिए मुलायम सिंह ने भी मदरसों को बहुत ज़्यादा मान्यता नहीं दी, आखिर में जब सरकार जाने लगी तो कुछ मदरसों को मान्यताएं दी, और इस सरकार ने तो दूसरी सरकार चल रही है तब तक एक सिंगल मदरसे की मान्यता नहीं दी।
अच्छा।
तो सर्वे किस बात का कराना चाहते हैं योगी जी? बड़ा सवाल ये है। मैं नहीं कहता कि ओवैसी ने क्या कहा क्या नहीं करा, मैंने तो आपने डिबेट बात सुनाई, मुझे एक शब्द ओवैसी का याद नहीं है कि ओवैसी ने क्या कहा। मैंने कंचन जी के जरूर शब्द याद रखे, मैंने सपा नेता अपने विवेक जी के जरूर शब्द याद रखे, लेकिन मुझे ईमानदारी वाली बात कह रहा हूँ, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ये मेरा रब जानता है कि मुझे ओवैसी ने क्या कहा मुझे कुछ याद नहीं, लेकिन सच्चाई जो है वो स्वीकार करना पड़ेगी, आज नहीं कल। आप ईमानदारी से, आपकी नीयत क्या है, आपकी मंशा क्या है, आप ईमानदारी से काम अगर वास्तव में करना चाहते हैं तो मुसलमान इसका स्वागत करता है, मैं भी स्वागत करता हूं। और ऐसा भी नहीं है कि हमने वोट नहीं दिया है, हमने इस सरकार में भी ये जो योगी की बनी है, सारे आंकड़े बताते हैं 11% मुस्लिम वोट मिला है। ये अलग बात है कि बाद में योगी ने इनकार कर दिया कि एक वर्ग हमें वोट नहीं देता, ये कह करके, या वो कभी कभी ये कह देते हैं कि एक वर्ग की आबादी बढ़ रही है, तो एक वर्ग करके जब ये टारगेट बनाते हैं तो कहीं ना कहीं लगता है कि हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम करना चाहते हैं, और यही भारतीय जनता पार्टी की नीति और रीत है, और इसी के तहत वो आज प्रचंड बहुमत में सरकार में है।
सर्वे की क्या स्थिति, सर्वे पे क्या कहना है आपका सीधे सीधे?
नहीं, सर्वे में उन्होंने साफ कर दिया, ये कोई सर्वे का मतलब क्या, कोई योजना भी तो आप रखिए, क्या योजना है आपकी? पहले आप उन मान्यताएं करिए जो आपके यहाँ फाइल है। अभी इफ्तिखार अहमद साहब का आपने इंटरव्यू सुनाया कि उन्होंने कहा बहुत मेरे ऊपर दबाव है मान्यता कराने लिए, आप पे दबाव कब आया और कितनी आपकी फाइल, जितनी भी फाइलें हैं वो पूर्तियां उसके अंदर पूरी पूरी जो कार्रवाई होना चाहिए सरकारी तौर पर वो कंप्लीट है, लेकिन आपने मान्यता नहीं दी।
हम्म हम्म
अब आप कह रहे हैं कि हम पे दबाव है, तो दबाव है तो जो पहले आपकी फाइलें हैं उनकी मान्यता कर दीजिए, आप फिर सर्वे कराइए, हम स्वागत करते हैं। लेकिन आप सर्वे के नाम पर राजनीतिक स्टंट कर रहे हैं, आप एक हथकंडा इस्तेमाल कर रहे हैं, आप ये एक बड़ी हिंदू समाज को ये बताना चाहते हैं कि देखो मुसलमानों को परेशान कर रहे हैं मदरसे के नाम पे।
हम्म हम्म हम्म
इसलिए भारतीय जनता पार्टी का madarsa, पाकिस्तान, मुसलमान, औरंगजेब, जब जब चुनाव आता तो ये सारे कुछ चंदे कुछ नाम रटे हुए हैं कि वो सामने आ जाते हैं और उसी के तहत ये अपनी राजनीति करते हैं।
हम्म। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। अंकुर भाई प्रवक्ता राहुल के जुड़े हुए हैं।
मैं जवाब दे दूं।
अंकुर भाई, पूरा पूरा घटनाक्रम आपका देखा हुआ, क्या मानते हैं इस घटनाक्रम पर, क्या कहना चाहेंगे? और सर्वे अगर हो रहा है, सरकार देखना चाहती है कितने बच्चे पढ़ते हैं, किससे अफेक्टेड है, वित्त पोषण कहाँ से हो रहा है, इसकी जानकारी की जा रही है। अगर वो श्रेणी के हैं तो उनको हम मान्यता भी देंगे। क्या मानते हैं सर्वे पर?
सबसे बड़ी बात तो ये है कि जैसा कि अभी कॉलर महोदय ने बात उठाई सर्वे के ऊपर,
जी जी,
और भाजपा, क्योंकि मैं डिबेट में लेट जुड़ा हूँ तो मैं भाजपा महोदय का प्रवक्ता महोदय की जानकारी नहीं है कि उन्होंने क्या बयान दिया।
अभी सुन लीजिएगा। जी
जी, मैंने samajawadi party के प्रवक्ता महोदय का बयान जरूर सुना।
जी
देखिए, एक सबसे महत्वपूर्ण विषय वस्तु ये है कि अगर आप किसी चीज का सर्वे करवा रहे हैं तो सर्वे किस आधार पर करवा रहे हैं,
हम्म हम्म
गौरव जी थोड़ा आवाज बढ़वा दीजिए,
आपको ये स्पष्ट करना पड़ेगा।
जी
लोगों की आवाज कम आती है।
सर्वे का
स्पष्ट करना पड़ेगा। साथ ही साथ क्या आप केवल मदरसों का सर्वे करा रहे हैं? अगर केवल मदरसों का सर्वे करा रहे हैं इसका मतलब आप एजुकेशन लेवल के स्टैंडर्ड्स को ऊपर उठाने के नाम पे मदरसों का सर्वे करा रहे हैं। तो अगर एजुकेशन लेवल को स्टैंडर्ड्स के आधार पे आप ऊपर उठाना चाहते हैं या बच्चों की पढ़ाई का स्तर को सुधारना चाहते हैं, तब तो आपको मशीनरीज के द्वारा जो स्कूल संचालित हो रहे हैं आपको उनका भी सर्वे कराना चाहिए।
हम्म अच्छा।
आपको बढ़ती हुई फीस के ऊपर भी कंट्रोल करना चाहिए।
हम्म
आपने, क्योंकि अभी माननीय मुख्यमंत्री महोदय और एजुकेशन मिनिस्टर की तरफ से जैसे ही ये बयान आया कि स्कूल के द्वारा 10% के करीब फीस में वृद्धि की जा सकती है, तुरंत प्राइवेट स्कूलों ने अगले दिन नोटिस निकाल के पेरेंट्स से 10% फीस ज्यादा ले ली है। मैंने खुद दी है, मैं दूसरे लोगों की क्या बात करूं, इस बात का मैं प्रत्यक्ष साक्षी हूँ और विटनेस भी हूँ। ठीक है, तो सबसे बड़ी बात क्या है, अगर आप एजुकेशन लेवल को ऊपर ले जाना चाहते हैं तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि पढ़ाई का माध्यम क्या है। आप क्या मदरसों में आप ये तो नहीं चाह रहे हैं कि वहां भी पढ़ाई का माध्यम वही हो जो गुरुकुल के समय में पढ़ाई का माध्यम रहा है।
जी
देखिए, हर व्यक्ति का सभ्यता, संस्कृति और पढ़ाई और मेंटल लेवल अलग होता है।
हम्म
अगर आपको बच्चों के जीवन में नैतिक मापदंड देने हैं, उनको अच्छी शिक्षा देनी है, तो मदरसों के लिए आप सरकार हैं, सरकार इंपावर्ड होती है कि एक गाइडलाइन बना सकती है, उस गाइडलाइन के अनुरूप कार्य हो रहा नहीं हो रहा, इसको देखने के लिए उनके पास पूरी चेन होती है।
हम्म हम्म जी
इसके अलावा <clears throat> उत्तर प्रदेश में लास्ट 6 ईयर से और सेंट्रल गवर्नमेंट में भी दूसरा उनका टर्न चल रहा है, लगभग 8 साल हो रहे हैं उनको पूरे पूरे।
जी जी जी
ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, तो अगर मदरसों में कोई खामी निकलती है तो सरकार की मंशा पे साफगोई या प्रश्न चिन्ह उस स्थिति में अगर उनको जनता के सामने अपनी स्थिति स्पष्ट करनी है तो उन्हें फिर उन अधिकारियों के खिलाफ भी कार्रवाई करनी होगी जिन अधिकारियों की सरपरस्ती में मदरसों के ऊपर, जिसके ऊपर जांच में सर्वे रिपोर्ट में ये निकल के आता है कि इन मदरसों में अनियमितता पाई गई, तो उत्तर प्रदेश में चूंकि 6 साल से आप सत्तारूढ़ हैं तो आपको उन अधिकारियों के खिलाफ भी निष्पक्ष जांच करनी पड़ेगी और उनके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी।
जी आरएलडी स्वागत करती है इसका कदम का, अंकुर भाई?
देखिए, सबसे बड़ी, देखिए मैं बहुत स्पष्ट तौर पे आपसे एक बात कहता हूँ, राष्ट्रीय लोकदल के द्वारा स्वागत या विरोध की कोई बात नहीं है।
जी
राष्ट्रीय लोकदल के द्वारा अगर मदरसों के साथ में कोई भी गलत चीज होती है जिसमें अगर अनियमित, अगर साफगोई है, आपके निर्णय में पारदर्शिता है, तो जब मुस्लिम स्कॉलर्स उसका स्वागत कर रहे हैं, हमारे मुस्लिम भाई उसको स्वागत कर रहे हैं, तो आरएलडी के विरोध करने का कोई प्रश्न नहीं उठता है।
हम्म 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 हाँ हम्म ठीक है,
हाँ, अगर आप कहीं पे गलत होंगे तो हम उसका विरोध करेंगे, अगर आप सही है, साफगोई हमको नजर आती है तो खुले हृदय से स्वागत है, क्योंकि हम उत्तर प्रदेश के आम जनमानस के साथ, बच्चों के भविष्य के साथ में खिलवाड़ नहीं करना चाहते।
ठीक है, ठीक
हम चाहते हैं कि बच्चों का भविष्य उज्जवल हो और उनको सही शिक्षा प्राप्त हो।
ठीक ठीक है अंकुर भाई। कंचन जी अभी आपकी बात मैं लेता हूँ। गजेंद्र भाई हमारे साथ जुड़े, सवर्ण महासंघ जुड़े हुए। गजेंद्र भाई, पूरा घटनाक्रम आपको पता है और सारी चीज़ों को आप बेहतर जानते हैं। जो फैसला आया सर्वे को लेकर, इसके लिए क्या कहना चाहेंगे, जल्दी बताइए।
देखिए, दो चीजें हैं गौरव भाई।
जी जी
उत्तर प्रदेश में 16,000 से ज्यादा मदरसे हैं और पिछले 6 वर्षों में
जी जी हम्म
उनमें से केवल 560 मदरसे जो कि पूर्व के सरकार द्वारा मान्यता दी गई, जिसमें कि अखिलेश यादव द्वारा भी 230 को मान्यता दिया गया था।
हम्म जी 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 जी
पिछले 6 वर्षों में कोई मान्यता नहीं दिया गया।
जी जी
मेरा कहना यह है कि ये सभी विद्यालय हैं, इनको मॉडर्न एजुकेशन के साथ में सरकार अगर जोड़ना चाहती है तो 6 वर्षों तक तो सरकार सोई हुई थी।
जी जी अच्छा।
पहली चीज, इनको एक सामान्य विद्यालय के रूप में ट्रीट करना चाहिए।
जी ठीक।
और जो अभी ये लोग बार बार इस बात को कहते हैं कि आर्टिकल 30 में जो इन मदरसों को प्रोटेक्शन दिया जाता है,
हम्म जी
इस पर पहले रोक लगनी चाहिए।
जी
जैसे अन्य हिंदू धर्म में कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है कि आप एक अलग विद्यालय का संचालन कर सकते हैं जिसपे सरकार का कोई देखरेख न हो।
जी जी जी
मदरसों को सामान्य रूप से ट्रीट करना चाहिए और आधुनिक बनाना चाहिए, और जितना जल्दी हो।
जी जी हम्म
6 वर्षों की जो हालात रहे हैं, यहाँ पर देखिए स्कॉलर जितने भी लोग बैठे हैं, किसी को इसकी चिंता नहीं रही कि 6 वर्षों में क्या हुआ है हमारे साथ।
हम्म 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 हम्म
उसमें आप देखें कि मदरसों के जितने भी संचालक हैं वो एप्लीकेशन पे एप्लीकेशन दिए पड़े हैं, लेकिन सरकार चुपचाप सोई हुई थी।
हम्म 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 जी
सरकार की जो आज की कार्यविधि है उस पर एक प्रश्न चिन्ह है और सरकार को इसको मानना पड़ेगा।
हम्म जी। पर गजेंद्र जी जी
केंद्र, देखिए, केंद्र में सरकार है, राज्य में सरकार है।
हम्म
आज आप किसी पे ऊपर दोषारोपण नहीं कर सकते हैं, सारी जिम्मेदारी आपकी होती है और उस जिम्मेदारी को आपको लेना पड़ेगा।
हम्म जी जी जी
और लेने की हालात कब आई है? जब आपका दूसरा टर्म आया है।
जी जी ठीक है।
कि समाज यह चाहता है कि आधुनिक बनना, और निवेदन के बाद भी आप 6 वर्षों बाद आप आकर के आपकी नींद जो है वो खुली है और उसके बाद आपने ऐसा निर्णय लिया है।
जी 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 जाके
वो भी एक बात और प्रश्न है, वो भी सबसे महत्वपूर्ण है कि आपने ये नहीं कहा कि हम किसके लिए करना चाहते हैं, इन लेकर बिंदुओं का एक पूरा उल्लेख होना चाहिए कि हम किसके लिए क्या क्या करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, क्या कारण है।
जवाब लेता हूँ जी। हाँ हम्म हम्म तो बताया भाई, बताया है उन्होंने ये बताया है कि वित्त पोषण कहाँ से हो रहा है, कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, व्यवस्था क्या है।
कुछ नहीं बताया है। देखिए आप बताऊं, ये तो ये है कि इनके सामने एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है राष्ट्र में।
जी हम्म जी हाँ
ये राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा है, क्योंकि देखिए मदरसों के अंदर बाहर से फंडिंग होती है, ठीक है, स्लीपर सेल देश में काम कर रहे हैं।
हम्म अच्छा जी
सरकार की चिंता यहां है, सरकार निशाना कहीं और है, सरकार का देख कहीं और रही है, दिखा कुछ और रही है।
जी हाँ जी। वो तो आमिर भाई बताएंगे।
धन्यवाद।
आमिर भाई अभी आपसे जवाब बाद में लूंगा, पहले कंचन द्विवेदी जी अपनी बात रखिए आमिर साबरी जी की बात पर और गजेंद्र भाई की बात पर।
जी।
जी
जी, फर्स्ट पॉइंट तो ये कि मैंने अभी पहले प्रवक्ता को सुना, मैं उनका जवाब थोड़ा बाद में दूंगी। पहले मैं अभी वर्तमान जो बोल रहे थे उनको जवाब दे दूं कि जिस प्रकार से आपने देखा है जो पहला हमारा कार्यकाल था उसमें 2 साल तो आप कोरोना के निकाल दीजिए, और दूसरी बात ये है कि मान्यता तब से लेकर के अभी तक हिंदू विद्यालयों की भी नहीं हुई है, तो मदरसों की तो बात ही छोड़ दीजिए।
जी बिल्कुल। हम्म
तीसरी बात मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस
हम्म
वो आसमान से उतरे हैं, जमीन पे कहाँ है?
प्रकार से आप ये बोल रहे हैं,
एक मिनट,
हम्म
मैं चाहूंगी कि आप ना बोलें, अपने टर्न पर
क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, एक काउंटर क्वेश्चन,
जी जी बोलिए बोलिए बोलिए
बोलेगा। जिस प्रकार से ये जो कार्य हो रहा है इसमें दिक्कत कहाँ आ रही है और प्रॉब्लम क्या है? अगर आप कह रहे हैं इसमें छुपाने की कोई जरूरत नहीं है। अगर हमारे देश की आन बान शान के लिए हमारे देश के लोग ही अगर काम कर रहे हैं, स्लीपर सेल बन रहे हैं, तो इससे ज्यादा शर्म की हमारे लिए कोई बात होनी नहीं चाहिए, ये सभी के लिए होनी चाहिए।
जी।
और ये सारा का सारा सिस्टम बनता है अशिक्षा से, और अशिक्षा कहाँ से हो रही है?
एक क्वेश्चन है, counter question है, काउंटर क्वेश्चन, काउंटर क्वेश्चन है।
मदरसों से। मदरसे अगर मेंटेन हो जाएंगे तो ये अच्छी बात है कि हमारे देश में सारे लोग पढ़ जाएंगे, सारे बच्चे अच्छी शिक्षा ग्रहण करेंगे, तो उनके दिमाग में ये कट्टरता नहीं आएगी और वो ये समझ सकेंगे कि जिस भारत में हम रहते हैं, जिस भारत माँ की मिट्टी में हम पल रहे हैं, वो भारत माँ की मिट्टी की रक्षा करना उनका धर्म है, ना कि उसके विरुद्ध आतंकियत के
लेता हूँ फिर बोलिएगा। जी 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 हम्म
कंचन जी बड़ी आपको बड़ी परेशानी है, बहुत वो है कि आप जो है मदरसों की बात कर रही हैं, आप ये तमाम सरकारी स्कूलों की छतें टपक रही हैं, सरकारी स्कूलों की छतें गिरी हुई हैं, बच्चे जमीन में बैठ के पढ़ रहे हो, अरे उसकी चिंता करिए, आप मदरसों की
साथ PFI जैसे ये कौन बोल रहा है? ये कौन बोल रहा है? ये कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है गौरव जी? ये कौन बोल रहा है गौरव जी? ये कैसे लोग हैं जिनको अलग कर नहीं पता है?
बारी बारी बोलिए,
चिंता छोड़ दीजिए।
ये वही लोग हैं जो कभी भी उचक के बोलने लगते हैं, कहीं पे भी उचक के बोलने लगते हैं।
अरे चिंता छोड़ दीजिए मदरसों की आपकी, मैं ये कह रहा हूं आपसे, आप स्कूल जो सरकारी है उनकी चिंता करिए।
अरे चुप रहिए, क्या चिंता कर रहे हैं? चिंता होती है अपने बच्चों को संभाल रहे होते हैं, आप चुप करिए।
बारी बारी
तमाम स्कूल की छतें गिर गई, मीडिया के माध्यम से
क्या आप इनको चुप करिए, इनको चुप
जी,
देश की जनता को पता चला।
कराइए पहले, इनको चुप कराइए।
बारी बारी बोलिए, बारी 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 आमिर भाई, बारी बारी बोलिए, बारी बारी, मौका मिलेगा आपको जी। बोलिए कंचन जी, अपनी बात पूरी करिए।
बाकी यही इनकी सबसे बड़ी समस्या है कि ये समझना नहीं चाहते, ये अपनी कट्टरता से अपनी चीजों को मनवाना चाहते हैं। ये कहीं से भी ये नहीं सिद्ध कर क्या
अरे आप कट्टरता के ही तहत तो इतनी बड़ी प्रचंड बहुमत में आई हैं, आप हमें कट्टर बता रही हैं।
जी जी बोलिए कंचन जी, बात
अरे
हो गया।
करिए।
कुछ तो शर्म करिए भाई, बोलने में दूसरे को कट्टर कह रही हैं, खुद कट्टरता के
नहीं, इनको बोलने दीजिए, क्योंकि इनको शर्म नहीं आती है कि
आमिर भाई
और
जब
जी
सांप्रदायिकता के तहत ही इतनी प्रचंड बहुमत में आई हैं और दूसरे को कट्टर
जी
ये तो आपने छेड़ दिया, ये
बताती हैं आप लोग।
जी
तो आपने छेड़ दिया, यहाँ तो बोले, यहाँ तो सब समभाव चीज को लाने के लिए सारी चीजें हो रही है कि भाई मदरसे अलग क्यों है, इनको अलग क्यों ट्रीट किया जा रहा है, जैसे हमारे स्कूल ट्रीट होते
जी
अरे आपने पूरी मुस्लिम कौम को अलग कर रखा है, आप
हैं वैसे मदरसे ट्रीट होने चाहिए। ये तो समता है, ये तो
हम्म
मदरसों की बात क्यों कर रही हैं?
समता है। इतना तो बुद्धि का लेवल होना चाहिए कि ये चीजें समता के लिए हो रही है।
जी सारी बुद्धि तो भाजपाइयों के पास तो है ना।
यही बात है ना, यही बात है कि इतना दिमाग खराब कर दिया गया है लोगों के माध्यम से,
जी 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 बिल्कुल
हम्म
ओवैसी जैसे नेता से, सपा जैसे
बिल्कुल सच फरमा रही हैं आप,
हम्म
नेताओं से, कि आप लोग अच्छा भी समझना नहीं चाहते, आप लोग अच्छा भी समझ रहे हैं।
सत्य बोल रही हैं एकदम।
मुझे नहीं पता कि अभी पैनल पे बोल कौन रहा है, बाकी मैं समझ पा रही हूँ कि आपकी
ये मुस्लिम स्कॉलर आमिर साबरी भाई बोल रहे हैं।
हाँ लग रहा था मुझे ऐसा ही
जी
<laughs>
कुछ। तो
जी
अच्छी है।
ये सबसे बड़ी, मुझे बहुत दुख है कि वो मेरी बात समझ नहीं रहे हैं। मेरी क्या समझेंगे जब सरकार की नहीं समझ पा रहे कि
जी जी जी।
जी जी
उनकी मंशा क्या है। मंशा साफ खुली हुई है कि जो हमारे बच्चे हैं मदरसे में पढ़ने वाले, वो गणित भी पढ़े, विज्ञान भी पढ़े, और हाँ अगर वो PFI जैसे संस्थाओं से कहीं से भी टच हो रहे हैं या फिर उनके द्वारा उनको ऐसी संस्थाओं से जोड़ा जा रहा है, फंडिंग हो रही है, तो इस तरीके की गतिविधियां ना हो पाए और
काउंटर क्वेश्चन है।
जी
हमारे भारत के बच्चे जो भी विशेष तबके के बच्चे हैं वो ऐसी चीजों की तरफ ना मुड़ पाए।
अब आप आई सही बात पे, गतिविधियों पे अभी हम बताएंगे आपको, और अभी हम आपके सवाल का जवाब दे रहे हैं।
या तो आप चाहते हैं कि ऐसे ही आपके बच्चे रहे, क्या आप यही चाहते हैं कि आपके बच्चों के हाथ में हमेशा पत्थर रहे?
जी
क्या आप
जी
जी
यही चाहते हैं कि आपके बच्चा हमेशा ऐसे ही लोगों के लिए, भारत माँ की आन बान शान के लिए ना लड़ करके वो ऐसे ही लोगों के साथ में आतंकियत करता रहे? आप तो, या तो फिर आप यही चाहते हैं, इसलिए आप मेरी बात नहीं सुनना चाहते। अगर आप ये चाहते हैं कि आपके बच्चे अच्छा पढ़ें, अच्छा लिखें, अच्छा देखें, अच्छा समझें, तो मेरी बात कृपया सुने। मैं कोई भी विरोध की बात नहीं कर रही हूँ, बहुत हृदय से बात कर रही हूँ, बहुत ईमानदारी के साथ में बात कर रही हूँ।
हम्म
जिस प्रकार से आपने देखा या फिर सभी लोग देख रहे हैं, पता नहीं ये माइंड कैसे सेट कर लिया है हमारे मुस्लिम भाइयों ने कि आदरणीय मोदी जी, आदरणीय योगी जी उनके लिए कोई काम नहीं करते हैं। मुझे जहां तक संज्ञान में आता है और मैंने जितना समझ पाया है, कोई भी योजना हो, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि किसी भी योजना में सबसे ज्यादा लाभ अगर किसी ने लिया है तो हमारे मुसलमान भाइयों ने लिया है। चाहे फिर मैं स्वच्छता अभियान के प्रति शौचालयों में 11 करोड़ 11 लाख शौचालय की बात करूँ तो उसमें सबसे ज्यादा परसेंटेज हमारे मुसलमान भाइयों का आता है।
यही दो चार बातें रटी हुई है भाजपा प्रवक्ताओं को, अरे मैडम यही रटी हुई है कि शौचालय ले रहे हैं मुसलमान के, अनाज ले रहे हैं, इसके अलावा क्या दिया आपने?
अनाज की कैसे बोलते हैं मतलब।
अब ये तो सभी को दिया है। अब आप अरे आपके पास कोई सवाल का जवाब नहीं है, आपके पास कुछ बताने को है नहीं।
तो यही तो बात है ना कि सबको समता की जरूरत है।
और गतिविधियों की बात करें, ये देख लिए सरस्वती शिशु मंदिर के बच्चों के हाथों में तलवारें हैं, ये मदरसों में नहीं पढ़ाया जाता है, ना मदरसों में होता है, ये देख लीजिए।
यही तो आपको विशेष चाहिए क्या? आपको नहीं, नहीं, यही गलत है, यही हमारे भारत में गलत हुआ है कि आप विशेष नहीं हो सकते, ना आप विशेष हो सकते हैं, ना आप खास हो सकते हैं, ना आप अलग हो सकते हैं।
अरे अब छोड़ दिए मैडम, ये शौचालय और ये बहुत हो गया। अब मुद्दे पे बात करिए, शौचालय की बात ना करिए।
आप हमारे साथ रहते हैं, इसलिए आपको हमारे जैसी व्यवस्था होनी चाहिए और आपको इसको गर्व होना चाहिए,
अरे मैडम मुद्दे पे बात करिए।
हम्म।
आपको गर्व होना चाहिए कि हम लोग अपने बराबर आपको लाना चाहते हैं। हर व्यवस्था में आपको विशेष नहीं बनाया जाएगा, ना आपको नीचे रखा जाएगा, बराबर रहिए ना।
अरे आप राजनीति कर रही सर्वे के नाम पे, मदरसे के नाम पे, आप कहीं नहीं लाना चाहते हैं।
ये तो आपके लिए अच्छी बात है कि आप बराबर आइए, लेकिन नहीं, आपको जब चीज क्या बात कर रहे हैं, आपको जब ऐसी व्यवस्था दी जाती है, जब समता की बात की जाती है तो आप लाचार हो जाते हैं।
इससे ज्यादा छलावा है ही नहीं, सफेद झूठ है ये। अरे बिल्कुल सही बात कर रहे हैं मैडम, ये सफेद झूठ है, ये सर्वे और सुविधाओं के नाम पे छलावा है।
जब अल्पसंख्यक की बात आती है तो कहते हैं नहीं, हम तो 20% होने के बाद भी पूरा 80% को खा जाएंगे, हमको एक बार थोड़ा पुलिस मूर्ति दे दो हम बर्बाद कर देंगे।
अरे क्या बात कर रही हैं आप लोग, 90 करोड़ हिंदुओं को सिर्फ गुमराह कर रहे हैं झूठ बोल बोल करके, क्या बात कर रहे हैं आप?
वैसे जैसे नेता ऐसी बात करते हैं, उनके भाई जैसे लोग अजीबोगरीब बात करते हैं, आप उन्हीं के चलावे सर।
कहाँ लाना चाहते हैं, कहाँ? अरे धरातल पे बात करिए ना, हवा हवाई ना बात करिए।
यही सबसे बड़ा दुर्भाग्य है हमारे भारत का कि आपके जैसे लोग जो है ना, वो हमारे भोले भाले मुसलमान भाइयों को
जी जी,
जी
भड़काते रहते हैं। आप लोग समझते नहीं हैं और समझने नहीं देते हैं।
सच बहुत कड़वा होता है, सत्य सुनना आप लोग पसंद नहीं करते हैं।
लेकिन मैं पूरी तरीके से ये बात कह सकती हूँ और पूरी तरीके से दावे के साथ बता सकती हूँ कि आप लोगों की छलावे बाजी अब नहीं चलेगी, क्योंकि आदरणीय मोदी जी को, आदरणीय
जी जी जी
जी
योगी जी को सारे लोग सुनने लगे हैं, क्योंकि अब वो
जी
यही मैं कह रहा हूं कि 90 करोड़ जनता को बहुत दिनों आप बेवकूफ नहीं बना सकेंगे, बहुत दिनों गुमराह नहीं कर सकेंगे।
जानने लगे हैं, समझने। यही परसेंटेज जो अभी आप मुझे बता रहे थे ना, यही परसेंटेज आपको आपकी मुंह पे मारेगा तमाशा, क्योंकि लोग अब ये जानने लगे हैं कि जिसको कितना बोलते हैं, कितना फुदकते हैं बीच में,
बहुत जल्दी आपकी कलाई खुल रही है, खुल जाएगी, सारी कलाई खुल जाएगी, बहुत दिन नहीं चलना वाला मामला। कागज की नाव बहुत दिनों नहीं चलती है, बहुत आप लोगों ने हिंदू मुस्लिम कर लिया।
ठीक है
इतनी कट्टरता लेकर के बैठे हुए हैं, कितना नफरत लेकर के बैठे हैं कि डिबेट में भी उगले जा रहे हैं।
जी
कम से कम सुन लो, नहीं मानना है मत मानो, सुनो, सुन
जी
जी
तो लो कम से कम। कि सुनना भी नहीं है, कि
जी, अरे सुन ही रहे हैं, आप ही की मैडम सुन रहे
ठीक है
अच्छा सुनना भी नहीं चाहते,
हैं
जी
अच्छा देखना भी नहीं चाहते, अच्छा करना भी नहीं चाहते,
जी।
जी
नहीं कतई नहीं।
सुन तो लो कम से कम। आंखों का और कानों का थोड़ा सा सुकून दे दो, कुछ अच्छा सुन लो, जिससे अच्छा करने की शायद कहीं ना कहीं से चीजें आ जाए।
जी। कंचन जी, गजेंद्र त्रिपाठी जी कुछ पूछना चाहते हैं आपसे। गजेंद्र जी का एक क्वेश्चन जरूर है आपसे, बताइए।
कंचन जी, ये सारी व्यवस्था आर्टिकल 30 में होती है मदरसों की शिक्षा की।
जी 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 जी।
आप यह बताएं कि उत्तर प्रदेश सरकार
हम्म
हिंदू शिक्षा बोर्ड का निर्माण कब करेगी, और हाँ, और हमारे लिए भी इस तरह की व्यवस्था कब मिलेगी?
हिंदू शिक्षा बोर्ड बाय,
सरकार तो हमारी है, हिंदुओं की सरकार है, हिंदुओं के सरकार में हिंदुओं के लिए शिक्षा बोर्ड कभी आएगा?
हम्म
देखिए ना, यही तो सबसे बड़ी समस्या है।
अभी आपने कहा, अभी एक मिनट और, अभी आपने कहा कि
ये कह रहे हैं हमारे लिए कुछ किया नहीं, मुस्लिम स्कॉलर के भाई कह रहे हैं
अरे आपके लिए तो
किसी को,
कि हमारे लिए कुछ किया नहीं।
सारा जहां हमारा है भाई।
किसी को आपने अभी कहा कि किसी को मान्यता नहीं मिला।
जी।
मैं बार बार वही कह रहा हूं कि आर्टिकल 30 हटा दिया जाए, सबको सामान्य कर दिया जाए। ये समस्या रहेगी, ये समस्या को जड़ से खत्म करना है अगर तो।
बिल्कुल,
जी।
अरे तो गजेंद्र जी आर्टिकल 30 में है क्या, जरा इसका भी वजाहत कर दीजिए।
तो यही बनाने की प्रक्रिया तो
अरे इस पे व्याख्या कर दीजिए जरा।
आर्टिकल 30 में सुनिए, हाँ, आर्टिकल 30 में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि आप अपने विषय में, आधुनिक शिक्षा की बात नहीं की जा रही है वहां, आप अपने धर्म आधारित शिक्षा का निर्माण करेंगे और सरकार उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी।
जी, जल्दी बात पूरी करिए।
ये सबके लिए, केवल मुस्लिमों के लिए खाली
देखिए गजेंद्र जी, आप गलत इंटरप्रिटेट कर रहे हैं।
नहीं, आर्टिकल 30
नहीं?
गजेंद्र जी, आप गलत इंटरप्रिटेट कर रहे
आर्टिकल नहीं, नहीं तो फिर
में केवल
हैं आर्टिकल 30
नहीं
अल्पसंख्यक के लिए है,
का।
नहीं, हाँ तो फिर यही मैं कहना चाह रहा हूँ।
केवल अल्पसंख्यक,
गौरव जी मैं जवाब दे दूं।
अल्पसंख्यक
हिंदू के लिए
गजेंद्र जी, आप
नहीं नहीं सुन लीजिए,
नहीं है।
आर्टिकल 30 का गलत इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं।
अल्पसंख्यक में जैन भी आते हैं, सरदार भी आते हैं, क्रिश्चियन भी आते हैं।
देखिए, केवल अल्पसंख्यक के लिए है।
नहीं नहीं, अल्पसंख्यक का क्या मतलब है?
वही तो समस्या यह है ना कि मैं कह रहा हूं 100 करोड़ लोगों की बात ही नहीं करना चाहते हैं आप लोग।
जी
क्यों नहीं 100 करोड़ की
अरे भाई यही तो मेरा
भाई
बात करना चाहते हैं आप
सवाल है, या तो आप
ठीक है
लोग?
सरदारों को हिंदू नहीं मानते फिर, नहीं जैनियों को हिंदू नहीं मानते आप,
ये सरकार जो बैठी है, ये जो सरकार बैठी है,
जी,
अल्पसंख्यक के नाम पे बौद्धिस्टों को हिंदू नहीं मानते आप,
वो जिसके बल पे बैठी है, वो क्यों नहीं बात करती है
ठीक है,
और हिंदुत्व के नाम पे बौद्धिस्ट भी आपके हैं, सरदार भी आपके हैं, जैन भी आपके हैं।
हिंदुओं की? हिंदुओं की बात क्यों नहीं करती है ये?
अरे भाई, अरे जैन कौन है, जैन कौन है, सरदार कौन है,
आर्टिकल 30, आर्टिकल मैं कह रहा हूं कि
चलो ठीक है
बौद्धिस्ट कौन है? अरे आप बताइए तो सही।
अरे सुनिए, जो सनातनी है वो सनातनी की बात करता है।
जी जी।
मैं यहां बात देखिए, मुझे आर्टिकल 30 में ये मैं कहना चाहता हूं कि आर्टिकल 30 अल्पसंख्यक लोगों के शिक्षा के अधिकारों की बात करता है। तो जरा मुझे ये बता दीजिए कि इस देश में 100 करोड़ हिंदुओं की बात कौन करेगा? कौन सी व्यवस्था है सरकार के पास? बताए सरकार।
चलिए जी, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए कंचन जी।
मैं जवाब देती हूँ गौरव जी। देखिए ना, बात ये है, बहुत सही कह रहे हैं वो।
जी भाई अभी आपकी बात लेता हूँ, कंचन जी को लेंगे, आपकी बात लेता हूँ जी।
समस्या, मुझसे बात कर रहे हैं आप,
जी बोलिए, बोलिए कंचन जी बोलिए।
समस्या यहीं पर आकर के टिक जाती है कि मुस्लिम भाई कहते हैं कि हमारे लिए कुछ किया नहीं, उनको पता नहीं कहाँ से सेट कर दिया गया है कि आदरणीय योगी जी, आदरणीय मोदी जी उनके लिए कुछ करते ही नहीं, वो उनके विरोधी हैं। खैर ये उनको समझ में धीरे धीरे लोगों को आने लगा है और कार्य उनके लिए अलग से हो रहे हैं। ये बात बिल्कुल, ये जो राजनेता है ना, राजनीति के लिए जो रोटी सेकने वाले हैं, बस वहीं तक चल रही है और जनता को ये बात बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी।
जी जी जी
बाकी हिंदू हमारे हैं या फिर उनके लिए कार्य कब होगा, मैं तो कह रही हूँ सरकार की जो व्यवस्था समभाव वाली है ये ज्यादा
जी
किसी के लिए बहुत आम होगा, सब बराबर में रहिए ना।
जी
जैसे हिंदू विश्वविद्यालय है वैसे ही हमारे मदरसे होने चाहिए।
जी जी
अलग अलग शिक्षा क्यों? और जो मदरसे में चीजें होती हैं, केवल कुरान पढ़ाना बहुत बहुत समता से क्यों भाई, कुरान क्यों पढ़ाना? उसमें भी गौरव भाई बड़ी विशेष बात है कि उसमें भी लोग क्या करते हैं, कुरान तो पढ़ाते हैं, उनको मतलब तक नहीं बताते कि कुरान में लिखा क्या है।
जी जी
भैया बस लट लो, पढ़ लो, उतना सीख लो, बाकी और कुछ नहीं जनाते, ना कुछ बताते, ना कोई सब्जेक्ट पढ़ा।
जी जी
कि वहां उन मदरसों में जो केवल कुरान की
अरे मैम, अभी आपने इससे पहले चुनाव में एक आपने फिर एक हथकंडा अपनाया था कि मदरसों में संस्कृत पढ़ाई जाएगी, कितना लागू किया है?
रखना पहले बंद करवा दीजिए। ये जो फुदक रहे ना बीच बीच में, ये बहुत गलत कर रहे हैं।
अब आप कुरान की बात कर रहे हैं, कुरान की एक आयत, अरे सुन लीजिए, अरे हम आपको 50 आयतें नहीं 100 आयतें सुना देंगे बैठे बैठे।
ये आपकी सभ्यता बताती है कि आप लोग को कैसी शिक्षा मिली, यही तो दिक्कत है। इसी को तो रोकना है, इसी को आपने योगी जी रोकना चाहते हैं कि आप लोग शिक्षित हो सके, आप लोग शिक्षित हो सके।
अरे क्या बात कर रही कंचन जी, आप मुद्दे पे बात करिए, सुनिए मुद्दे पे बात करिए, आप मुद्दे से भटका क्यों रही है?
आप लोगों के पास में थोड़ा सा सभ्यता, संस्कार और शैली आ सके, यही दिक्कत है।
अरे कितनी आयतें आपको याद है बताएंगी? अरे भाई कितनी आयतें याद है? मैं कुरान की आयत भी पढ़ रहा हूँ, उसका तर्जुमा बता रहा हूँ, मैं भी मदरसे में पढ़ा हुआ हूँ, चलिए मान लीजिए।
आपकी शैली से पता चल रहा है कि आप मदरसे में पढ़े होंगे और मदरसे में पढ़ करके आपने कोई सब्जेक्ट नहीं सीखा, आपने कोई सभ्यता नहीं सीखी, आपने केवल
ठीक है,
अरे आप, अरे हम इतनी देर से देख रहे हैं, आपकी भी सभ्यता देख रहे हैं,
कट्टरता सीखी है, आप यहाँ पे भी कट्टरता कर रहे हैं। यही point of
चलिए ठीक है
आप भाजपा के रंग में लगी हुई हैं,
this topic,
जी
आप सही बात करना नहीं जानती हैं।
point of this topic. और ये
जी
आपकी
सरकार का भी टॉपिक
ठीक है ठीक है
मैंने पहले पूछा था आपकी मंशा
है कि आपकी शिक्षा है
ठीक है ठीक है
क्या है, आपकी नीयत क्या है, वो बताइए
ना वो मिटानी है और मदरसे में वो सारे काम होंगे जो
ठीक है
ना। तो आपकी मंशा साफ
जरूरी है। आप चिल्लाते रहिए डिबेट
ठीक है,
है ना नीयत साफ है, काम
में,
चलिए ठीक है ठीक
आप कहाँ से करेंगी?
चिल्लाते रहिए डिबेट में।
है ठीक है ठीक है। विवेक भाई अपनी बात पूरी करिए। विवेक भाई आपका आपका टर्न है, बताइए।
मैं बहुत देर से धैर्यपूर्वक सुन रहा था। मुझे लगता है कि इस पूरे विषय का जो बिंदु है आर्टिकल 30 जिसकी बात कर रहे थे, मुस्लिम स्कॉलर भी बड़े स्कॉलर बन रहे थे, मुझे लगता है कि धैर्यपूर्वक मुझे 1 मिनट का समय मिले ताकि मैं इसको जी आर्टिकल 30 जो है, देखिए, शिक्षा संस्थाओं की स्थापना, प्रशासन और करने का अधिकार और अल्पसंख्यक वर्गों का शिक्षा से जुड़े हुए अधिकारों को सम्मिलित करता है।
जी बोलिए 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 जी बिल्कुल आपको समय दिया जाएगा जी, बोलिए। जी।
लेकिन एक भ्रांति जो बराबर मुस्लिम स्कॉलर भी बड़ा पक्ष ले रहे थे, आर्टिकल 30 की बात कर रहे थे, अब मैं जरा इसको स्पष्ट कर देता हूँ।
जी। जी।
आर्टिकल 30 में मदरसे में कुरान पढ़ाया जा सकता है, इसका हवाला ओवैसी जी ने दिया है, बिल्कुल मैंने उनकी मैंने व्याख्या सुनी है उसको लेकर।
जी जी जी
और इस दावे की पुष्टि के लिए मैं आपको बड़े स्पष्ट रूप से बता दूं कि आर्टिकल संविधान में 30A का कोई अस्तित्व है ही नहीं। पहली बात, संविधान पढ़ लीजिए, किताब खोल लीजिए संविधान की।
30A की बात ही नहीं हो रही है, 30 की बात हो रही है,
मैं सबसे बड़े निवेदन
हाँ
30A की कोई बात ही नहीं हो रही है।
पूर्वक कह रहा हूं, बीच में
हम्म
30A किसने कहा है?
टोकना नहीं, बीच में बोलिएगा नहीं, अपनी बुद्धिमत्ता रखिए, पहले पूरी बात सुनने दीजिए, पूरी बात आने दीजिए मेरी,
जी बात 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 पूरी, बात
30A की किसने बात कही है?
पहले पूरी बात आने दीजिए, उसके बाद आप जो बोलना है बोलिएगा, मैं सुनूंगा, जवाब दूंगा।
पूरी करनी है जी, पूरी बात करिए। ठीक है, बोलिए बोलिए बेबी भाई।
आज संविधान में 30A का कोई अस्तित्व है ही नहीं।
ये क्यों कह रहे हैं, ये क्यों कह रहे हैं भाई?
संविधान के आर्टिकल 30 का उप अनुच्छेद 30(1)(a) है, 30(1)(a), जो आर्टिकल 30 अल्पसंख्यक वर्गों के शैक्षिक संस्थाओं के स्थापना और संचालन का जैसे प्रादुर्भाव करता है, उसी तरह 30(1) ये कहता है, 30(1)(a) कि धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा अपनी रुचि के अनुसार।
अच्छा। जी जी जी
और 30(1) ये कहता है किसी अल्पसंख्यक वर्ग द्वारा स्थापित और प्रशासित शिक्षा संस्था की संपत्ति के अनिवार्य अर्जन को सुनिश्चित करने का काम ये करता है।
जी।
और बड़ी जिम्मेदारी के साथ 30(2) भी पढ़ लीजिएगा, जो शिक्षा संस्थाओं को सहायता देने, किसी भी शिक्षा संस्था के विरुद्ध इस आधार पर विभेद नहीं करने का धर्म या भाषा के आधारित पे अल्पसंख्यक वर्ग के प्रबंधन में करता है।
जी। जी
अब बड़ी जिम्मेदारी से इस बात को समझ लीजिएगा कि भारत के संविधान में धार्मिक किताब पढ़ाने का कोई प्रावधान है ही नहीं।
जी जी
हमारा संविधान क्योंकि धर्मनिरपेक्ष परिधि में आता है और इसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि मदरसों में कुरान पढ़ाई जाएगी लेकिन
जी।
हमने गलत नहीं कहा था कि सपा भाजपा एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
स्कूलों में गीता नहीं पढ़ाई जाएगी। ये राजनीतिक वक्तव्य है
हम्म
हमने गलत नहीं कहा था कि samajawadi party और भारतीय जनता पार्टी में तिल बराबर भी फर्क नहीं समझता हूं।
जो केवल राजनीतिक दल अपने लाभ के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब samajawadi party की तरफ से जो विशेषज्ञ बनकर के बैठे हैं, इतनी देर से बकवास कर रहे हैं, इनसे भी मैं पूछ लूं,
मतलब अच्छा, जो सही किया तो वो पहलू हो गए। ये कौन सी शैली है?
हम्म
4000 उर्दू शिक्षक भर्ती पूरी हो गई क्या?
हम्म
आपने उसके लिए क्या किया, जरा इसके लिए बताइए ना।
हम्म
मुसलमानों के ठेकेदार बनके यहाँ बैठ करके बदतमीजी कर रहे हैं, एक महिला को बोल रहे हैं शर्म करने के लिए।
जी।
अगर वो भाजपा, पहले बात सुन लो,
अरे हम पहले ही कह चुके कि आप में और भाजपा में कोई फर्क ही नहीं है।
हम्म।
नहीं आप, अरे samajawadi party में भारतीय जनता पार्टी में कोई फर्क ही नहीं है, दोनों एक ही सिक्के, अरे एक सिक्के के ही दो पहलू है।
तमीज से बात करो पहले। 4000 उर्दू शिक्षकों की भर्ती की लड़ाई तुमने लड़ी, 4000 उर्दू शिक्षकों की भर्ती की लड़ाई तुमने लड़ी। ये केवल वो लोग हैं जो मुस्लिम समुदाय को बरगलाने, भटकाने और केवल इस्तेमाल करने के लिए बैठे रहते हैं।
आपने भी क्या दिया है? अरे छलावा किया उर्दू टीचरों के नाम पे, अनुवादकों के नाम पे, और मुसलमानों का वोट दिया, धोखा दिया, सिर्फ धोखा दिया मुसलमानों का।
एक महिला को बैठ करके तुम शर्म सिखा रहे हो, उनसे कह रहे हो कि तुम
आप बहुत बड़े बड़े महिला का पक्षधर है, सबसे ज्यादा बलात्कार आपकी सरकार में हुए हैं।
सुन लो, सुन लो, पहले कान खोल करके सुन लो।
और मुलायम सिंह कहते हैं कि बच्चे हैं, गलतियां हो जाती है।
उनसे तुम्हारे पूछ रहे हो, तुम दुर्गा सप्तशती के 4 श्लोक पढ़ के दिखाओ, 4 श्लोक पढ़ के दिखाओ, 4 हिंदू धर्म के मंत्र पढ़ के
अरे अपना अतीत उठा के देखिए, अपनी सरकार का अतीत उठा के देखिए,
बारी बारी बोलिए, बारी बारी,
दिखाओ।
आपको शर्म आनी चाहिए।
कब से बदतमीजी कर रहे हो बैठ
बारी बारी।
आप महिला का बड़ा पक्षधर बन रहे हैं, सबसे ज्यादा बलात्कार आपकी सरकार में हुए हैं,
करके, कब से केवल ये आदमी बदतमीजी कर रहा है बैठ करके, कब
चलिए बोलिए।
सबसे ज्यादा महिला को उत्पीड़न आपकी सरकार में हुआ है।
से केवल मुस्लिम समुदाय को अपमानित करने का, नीचा दिखाने का काम कर रहे हैं ये बैठ
जी
जी जी।
करके यहाँ पे।
नीचा नहीं, सत्य सच बहुत बुरा होता है।
मुसलमानों के लिए मैं इनसे बड़ी जिम्मेदारी से पूछता हूँ, चलिए ठीक है, इनको शांत करिए, इनको शांत करिए।
आपको बहुत खराब लगा कि मैंने सपा को क्यों नहीं दिया, आपको ये खराब लगा कि मैंने सपा भाजपा को एक सिक्के के दो पहलू क्यों नहीं दिया।
इनसे मैं एक सवाल पूछ लूं, भाजपा तो अपने धार्मिक उन्माद को लेकर के आज परेशान है, लेकिन ये जो मुस्लिम स्कॉलर बन के आए हैं, ये
जी
हम्म
मुझे बता दे, इन्होंने मुसलमानों के हित में
सारी हमदर्दी मुसलमानों की आप ही के पास तो है, सारी
हम्म।
4000 उर्दू शिक्षकों की भर्ती की लड़ाई लड़ी क्या?
ठेकेदारी सपा के पास है मुसलमानों की। जब सारी ठेकेदारी मुसलमानों सपा के पास है, सब कुछ ठेकेदारी सपा के पास है।
4000 उर्दू शिक्षकों की भर्ती जिसे भाजपा ने रोकने का काम किया, क्या आपने वो लड़ाई लड़ी? अरे बताइए ना, कोई जमीनी काम किया है क्या?
और ऐसा छलावा, अरे 32 साल से धोखा दिया गया मुसलमानों को, शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
अरे जमीन पे कोई काम किया है या बस मुंह उठा करके चले आए मुस्लिम स्कॉलर का टैग लगा करके? मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, उसका जवाब तो दे नहीं पा रहे हो।
ठीक।
अरे क्या जवाब नहीं दे पा रहे, सवाल आप पूछ क्या रहे हैं?
4000 मुस्लिम उर्दू शिक्षकों की भर्ती के न्याय की लड़ाई आपने लड़ी, क्या आपने कोई उनके
जी।
आपने मुसलमानों की कितनी लड़ाई लड़ी, आपने हमेशा वोट दिया, 4 बार सरकार बनाई, आपने कितने मुसलमानों की
लिए आवाज उठाई? इसका जवाब दे दीजिए आप। भाजपा तो चलिए मुस्लिम विरोधी है, भाजपा कट्टर है, चलिए मान लिया।
ठीक है,
आप अपनी बात करिए
लड़ाई,
ठीक है।
जो मुस्लिम स्कॉलर
हमेशा भाजपा को
मैं जवाब दे
बन के आए,
मजबूत करने का
दूं?
ओवैसी का एजेंडा चला रहे हो बैठ करके, ओवैसी का एजेंडा
काम किया, हमेशा अराजकता फैलाई, हमेशा
जी।
चला रहे हो। यहाँ जितने लोग
सांप्रदायिकता में
कंचन जी आपकी बात लेता हूँ अभी।
बैठे हैं ना, सभी यहाँ राजनीति के लोग हैं।
दुश्मनाई करी।
जी जी बोलिए।
सुन लीजिए पहले, ये सबके बीच में बोल रहे हैं, मैं इनको बोलने नहीं दूंगा।
जी बोलिए।
ओवैसी का जो बैठ करके एजेंडा चला रहे हैं, जिस तरह दूसरे धर्मों के लोगों को अपमान करते हुए मुस्लिम
आप किसका एजेंडा चला रहे हैं?
जी।
अरे आप भी भाजपा का एजेंडा चला रहे हैं।
समुदाय का अपमान कर रहे हैं, इस आदमी को संविधान के बारे में कुछ पता ही नहीं है।
अरे भाई पूरा देश देख रहा है आपको, आप भाजपा
आर्टिकल 30(1)(a)
अंकुर भाई बात लेता हूँ अभी।
का एजेंडा चला रहे हैं,
के बारे में बता दिए।
अंकुर भाई आपकी बात लेता हूँ।
आप संघ के एजेंडे पे काम कर रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं इसको बोलने नहीं दूंगा। ये आदमी बदतमीज है।
विवेक जी आप संघ के एजेंडे पे काम कर रहे हैं,
ठीक है,
नहीं नहीं, ये तब से बैठ के बदतमीजी कर रहे हैं, सबके
मैं भी आपको नहीं बोलने दूंगा,
ठीक है,
बीच में बोलने का काम कर
विवेक जी मैं
ठीक है, ठीक है,
रहे हैं।
भी आपको नहीं बोलने दूंगा।
ठीक है।
मुस्लिमों के ठेकेदार मत बनो तुम।
दो नंबर बोलिए, दो नंबर बोलिए।
ना ना ना, किसी मुसलमान समुदाय ने आकर के नहीं कहा कि ये हमारा नेतृत्व करते हैं।
जी।
ये ओवैसी का जो एजेंडा लेकर के आए हैं, इन्होंने ओवैसी का भाषण नहीं सुना, सबका सुना।
किसने कहा ओवैसी मेरा नेता है? नहीं, ओवैसी मेरा नेता है, ओवैसी हमारे नेता है।
नहीं, अपने आप को सुधार के बात करिएगा, अपने आप को पहले तो तमीज से बात करिए, जब आप मुद्दे की बात करिए।
तो हम क्या बदतमीजी कर रहे हैं आपसे?
मैंने आपसे एक सवाल पूछा, मैंने आपसे एक सवाल पूछा, 4000 उर्दू शिक्षकों की भर्ती के न्याय के लिए आपने क्या किया, मुझे इसका जवाब दीजिए।
जी चलिए ठीक है।
अरे आपने क्या किया? आपने हमेशा वोट लिया हमारा।
हमने तो बहुत लड़ाई लड़ी, आपके उर्दू शिक्षक प्रत्याशी भी हमको जानते हैं, अभ्यर्थी जानते हैं।
चलिए, हम तो आम आदमी है, आप तो राष्ट्रीय रूलिंग पार्टी रह चुके हैं, आपने मुसलमानों ने क्या किया?
सुन लीजिए, अबे जवाब तो ले लीजिए। अरे जवाब ही नहीं देने दे रहे, इतना हतोत्साहित क्यों हो रहे हो?
अब आजम खान के लिए तो आपने कुछ किया नहीं।
अरे मुस्लिम स्कॉलर हो, इतना हतोत्साहित क्यों हो रहे हो?
इतना बड़ा नेता आजम खान आपका, आपने आजम खान के लिए कोई आंदोलन किया?
सुन लो भाई, अरे सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, पहले
अरे आप सुन लीजिए, अरे आपने
हाँ
सुन लो, कुछ किया होगा तब तो जवाब देंगे ना।
सवाल किया, मेरा जवाब भी सुन लीजिए। अरे सुन तो लीजिए विवेक जी,
केवल स्टूडियो में बैठने का
ठीक है ठीक है ठीक है
आपने मुसलमानों के लिए क्या किया?
बेनिफिट मत दीजिए, अगली बार मैं भी स्टूडियो में ही रहूंगा, तब
ठीक है।
अरे आपने अपनी पार्टी के नेता को खत्म करा दिया अपनी प्लानिंग भाजपा से मिलके।
आमने सामने बैठ के बहस करेंगे, तब आमने सामने बैठ के बहस करेंगे।
कंचन जी आपकी बात लेता हूँ। ठीक है ठीक है ठीक है
नहीं नहीं नहीं, ये गलत तरीका है। नहीं नहीं, ये तरीका गलत है डिबेट का।
क्या गलत तरीका है?
जी
ये सबके बीच में केवल टोकने का काम कर रहे हैं, किसी की बात आने नहीं दे रहे हैं।
आप सवाल कर रहे हैं, हम जवाब दे रहे हैं। अरे
ठीक है।
मैंने इनसे एक सवाल
क्या नहीं आने दे रहे हैं?
अरुण भाई अपनी अपनी बात रखिए,
पूछा, नहीं नहीं,
ऐसे
बारी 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 से।
इनको एक जवाब दे दूं मैं।
एक कंट्रोवर्सी।
नहीं नहीं, 4000 उर्दू शिक्षकों की लड़ाई हमने बराबर लड़ी। आपके अभ्यर्थी प्रत्याशी जो उसमें अभ्यर्थी थे ना, उनसे भी आप जाके मेरा नाम पूछ सकते हैं।
ठीक है ठीक है भाई, ठीक है भाई,
नहीं तो ये बात आपने क्या किया वो बताइए। आप
ठीक है।
विवेक जी, मैं भी यही पूछ रहा हूँ आपसे कि आपको आंदोलन करना चाहिए था, प्रदर्शन करना चाहिए था।
मुस्लिम समुदाय के जो ठेकेदार बन के आए हैं, आपने मुस्लिम समुदाय के उत्थान के लिए क्या किया? मैंने एक सवाल पूछा, उसका जवाब दे दीजिए।
अब आपने आजम खान के लिए तो कुछ किया नहीं।
मैंने एक सवाल पूछा, उसका जवाब दीजिए। ओवैसी को छोड़ के सब बुरे हो गए आज। ओवैसी को छोड़ के सारे मुस्लिम लीडर बुरे हैं।
कौन ओवैसी की बात कर रहा है? अरे ओवैसी का नाम नहीं लेंगे तो आपके पेट में दर्द होने लगेगा।
ओवैसी पे इनके मुंह से आवाज नहीं निकल रही।
आप और भाजपा, अरे आपकी और भाजपा की राजनीति ओवैसी के
AIMIM के एजेंट बन करके मुस्लिम स्कॉलर आए हैं
चलो ठीक है ठीक है
ऊपर है,
और यहाँ पे राजनीतिक
ठीक है ठीक है।
मेरी राजनीति ओवैसी
गलियारे का
चलो समय कम है, समय कम
के ऊपर आती है।
बातें निकालने बैठते।
है, समय कम है। अंकुर भाई अपनी बात रखिए, अंकुर भाई अपनी बात रखिए।
हाँ जी गौरव जी, देखिए मैंने सबको शांतिपूर्वक सुना, तो मैं चाहूंगा मेयर जी जब तक अपनी बात पूरी ना
जी बिल्कुल, सब लोग शांति सुनेंगे जी। बोलिए बोलिए जी
जी। मेन बात है कि यहाँ पे सबसे बड़ा मुद्दा है संविधान के आधार पे कोई चीज हो रही नहीं हो रही है। मिस इंटरप्रिटेशन यहाँ पे सबके द्वारा आर्टिकल 30 एंड 30A या उसका किया जा रहा है।
जी
अल्पसंख्यक के अंतर्गत क्या केवल मुस्लिम आते हैं?
जी
इस सवाल का जवाब मेरे जितने भी डिबेट में भाई हैं दे। अल्पसंख्यक के अंतर्गत तो जैन भी आते हैं, अल्पसंख्यक के अंतर्गत तो बौद्ध भी आते हैं, अल्पसंख्यक के अंतर्गत तो सिख भी आते हैं, क्रिश्चियंस भी आते हैं, पारसी आते हैं।
ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है जी,
जी
बिल्कुल सही बात है।
तो जब ये सारे वर्गों के लिए ये आर्टिकल 30 एंड 30A and others वो बंद करते हैं, तो ऐसी स्थिति में केवल किसी एक व्यक्ति को टारगेट क्यों किया जा रहा है?
जी जी
एक बात। दूसरी बात है कि अगर सबके ऊपर टारगेट किया जा रहा है तो मशीनरीज के द्वारा जो ऑल ओवर इंडिया लेवल पे, अगर उत्तर प्रदेश की भी आप बात करते हैं तो देखिए लखनऊ में सैकड़ों ऐसे कॉलेजेस हैं जहां मशीनरीज के अंतर्गत संचालित है, तो अल्पसंख्यक वर्गों के अंतर्गत वो भी आते हैं, तो उनका भी ऑडिट होना चाहिए।
जी
क्यों नहीं उनका ऑडिट हो रहा है? क्यों नहीं वहां पे सर्वे हो रहा है?
हम्म हम्म
तो आपको आपका जो एक्ट है उसमें आपकी पारदर्शिता होनी चाहिए।
जी
आपके चश्मे से ये नहीं होना चाहिए कि आप ऐसा चश्मा पब्लिक के सामने पेश कर रहे हैं कि हम किसी एक धर्म विशेष को टारगेट कर रहे हैं।
जी
अल्पसंख्यक वर्ग को अगर संवैधानिक संरक्षण मिला है तो उसका प्रभाव सभी लोगों को मिलता है ना।
जी जी
जब सभी उसका फायदा ले रहे हैं तो हम किसी एक वर्ग विशेष को टारगेट नहीं कर सकते। दूसरी बात है, अगर आपको सर्वे करना है, मैं फिर कह रहा हूँ, एजुकेशन स्टैंडर्ड को ऊंचा करने
जी जी जी
गौरव जी आखिरी मौका मैं दे दीजिए भी।
के लिए जो सर्वे किया जाएगा, राष्ट्रीय लोकदल का प्रतिनिधि होने के नाते हम उसका तहे दिल से स्वागत करते हैं।
जी
लेकिन अगर उस सर्वे का उद्देश्य ये है कि सामाजिक वैमनस्यता बढ़ के लोगों के बीच में विद्वेष हो, भाई भाई की जान का दुश्मन बने, तो हाँ, ऐसे सर्वे का हम लोग विरोध करेंगे, ऐसे सर्वे का, लेकिन विरोध तत्काल ना होके हम लोग आगामी परिणामों को देखते हुए करेंगे।
जी जी ठीक है
अगर वास्तव में उनमें अक्रियाशीलता नजर आती है जिसका सामाजिक दुष्प्रभाव पड़ेगा, तो राष्ट्रीय लोकदल भविष्य में ऐसे सर्वे के अगेंस्ट में हर तरीके से, चाहे विधिक सहायता हो चाहे किसी भी तरीके से, हम लोग इस प्रावधानों का विरोध करेंगे।
जी, ठीक है जी, ठीक
और अगर पब्लिक के हित में वो होएगा तो हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे उसका।
ठीक है। कंचन जी अपनी बात पूरी करिए। जी कंचन जी,
ठीक है गौरव जी, मैं आपसे ये आकांक्षा रखूंगी कि आप मेरे बीच में किसी को ना बोलने दें, और अगर आपने किसी को बोलने दिया, अगर ऐसा क्योंकि फुदकने वाली समस्या है ना, तो थोड़ा सा माइक डाउन करवा दीजिएगा, और अगर ये गलती हुई कि मेरे बीच में कोई बोला तो मैं समझूंगी आपकी फॉल्ट है।
जी बिल्कुल बोलिए, बिल्कुल बोलिए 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 जी। नहीं कोई नहीं बोला, नहीं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, बोलिए
ठीक है। बाकी देखिए, अभी मैंने सुना और एक हमारे ठेकेदार हैं, वो सबको शर्म करने की बात सिखा रहे हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि शर्म किसको करनी चाहिए।
जी। सुन लेने लीजिए अमर भाई, सुन लेने लीजिए
अब ये डिसाइड जनता करेगी, मैं उनसे कोई जवाब नहीं लूंगी क्योंकि मैंने उनकी मानसिकता समझ ली है। वो तथाकथित शिक्षित हैं, बाकी अशिक्षा उनके रगों में कूट कूट करके भरी हुई है।
जी जी जी
ये यही चीज है, इसको समझाने के लिए आदरणीय योगी जी मदरसों की तरफ, जो कि जड़ है, उसकी तरफ जा रहे हैं कि वहां से जो लोग निकले वो अशिक्षित, माइंड से अशिक्षित और सोच से अशिक्षित ना हो सके।
जी
केवल कुरान पढ़ के उन्हें सब्जेक्ट पढ़ने की जरूरत है, संविधान पढ़ने की जरूरत है।
जी जी
बाकी एक बात जो जड़ से इन्होंने एक बात बोली है कि लव जिहाद केवल तथाकथित आदरणीय योगी जी बोलते हैं। आप मुझे बताइए गौरव जी, मैं आपसे पूछती हूँ, ये लव जिहाद के चक्कर में ही जो झारखंड की अंकिता है, एक लड़के ने, कहीं और से आया हुआ लड़का, उसने जला करके
जी जी
मुद्दे से भटका रही हो, क्यों उसकी बात कर रही है?
मार डाला, वो क्या था? लव जिहाद नहीं था? और वो कहाँ से आ रहा है?
तो लव जिहाद सारे भाजपाइयों में लव जिहादी।
वो कहीं ना कहीं मदरसे की, देखिए जी जी जी, कितनी बदतमीजी है ये तो सरासर बदतमीजी है, सरासर बदतमीजी।
अरे मैडम आप पूरा इतिहास पढ़ लीजिए। हाँ बदतमीजी, अरे आप उल्टी, अरे मुद्दे से क्यों भटक रही है, मुद्दे बात करिए।
ठीक है ठीक है ठीक।
आपको
अब आप
अमर भाई बात सुनो,
शर्म
लव जिहाद पे पहुंच गई।
अमर भाई बात ले लीजिए, बात ले लीजिए, मैं आपको जवाब लेता हूँ
आनी चाहिए कि मैंने इतना अनुरोध करने के बाद भी आप बोल रहे हैं, ये आपकी माइंड की अशिक्षा ही है।
जी। बोलिए बोलिए जी, बोलिए कंचन जी बोलिए जी।
जी धन्यवाद। बाकी ये जो लव जिहाद का मामला है, एक झारखंड का मामला, अभी अभी दिल्ली में एक लड़के ने एक लड़की को मना करने पर, वो पहले तो अपनी आइडेंटिटी छुपा रहा था, इसके बाद में जब खुला लड़की ने मना कर दिया और उसने उसको गोली मार दी।
जवाब लूंगा अभी अमर भाई साहब से जी जी
तो ये बात लव जिहाद का है, ये तथाकथित कैसे हो सकता है?
जी
और ये लव जिहाद आता कहाँ से है? ये वहीं से आता है जहाँ पर आप शिक्षित नहीं होते, जहाँ पर आपको कुछ सिखाया नहीं जाता, जहाँ पर आपको मदरसे में बैठकर ये सिखाया जाता है कि आप एक हिंदू लड़की को अगर मुसलमान बना दोगे, जबरदस्ती बना दोगे, तो आप जाकर के जन्नत पाओगे।
जी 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 जी
ये कहाँ से सीखने को मिलता है? ये अशिक्षा की कमी से सीखने को मिलता है।
जी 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 जी
तो मैं यही चाहूंगी कि जो सरकार ने कदम उठाया है उसका जो सच में अच्छे लोग हैं, जो सच में विशेष तबके से भी अच्छे भाई हैं, वो इसका समर्थन करेंगे, और जो भड़काने वाले लोग हैं, जो ऐसे ही अशिक्षित रहने वाले लोग हैं, वो इसका समर्थन नहीं करेंगे।
जी जी ठीक जी
और एक बात, अभी इन्होंने औरंगजेब की बात की, औरंगजेब कोई सरकार लेकर के नहीं आती, हमारी सरकार औरंगजेब का कोई नाम लेकर के नहीं आती, लेकिन मैं प्रमाणित करते हुए कह रही हूँ कि ज्ञानवापी मुद्दे पर आपका वक्त बोलता है कि ये औरंगजेब की जमीन है, इसके मालिकाना हक औरंगजेब को जाता है।
जी हाँ जी हम्म
आप लोग घुसेड़ देते हो हमेशा औरंगजेब।
है कि आप किसको घुसेड़ रहे हैं। हम तो चाहते हैं कि आप समता में आए, आप समानता में आए, आप हमारे बराबरी से आए, ना कोई समता मतलब कहीं पर भी कोई भेदभाव ना हो, आप आराम से रहें और भारत माँ की सुरक्षा, रक्षा और सम्मान के साथ में यहाँ रहें, जैसे सब सोचते हैं, कहीं पे किसी का भी मार्ग भ्रमित ना हो।
ठीक ठीक है जी ठीक ठीक
ये आदरणीय योगी जी चाह रहे हैं, यही मोदी जी चाह रहे हैं।
ठीक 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 है ठीक है ठीक है
हर योजना में आपका हस्तक्षेप होता है, आपका सहभागिता होती है, हर तरीके से आपकी सहभागिता सब जगह हो, यही हम चाहते हैं।
जी ठीक है ठीक है ठीक है कंचन जी।
हमारा कोई भी गलत माइंडेड नहीं।
कमल भाई अपनी बात जल्दी रखिए, समय कम है।
देखिए अभी इन्होंने एक बड़ी बात उठाई, शाहरुख खान की उठाई इन्होंने, झारखंड वाले की, तो उनको जानकारी मैं ये दे दूं कि उसके ही घर वालों ने उसको मारा है, शाहरुख खान ने एसिड नहीं डाला है, ये
जी जी जी
आप बताइए ना, ये लव जिहाद नहीं तो क्या है?
आप समझिए। तो अरे सुन लीजिए, फिर आप बोलने लगी, अभी आप हम बोल रहे थे आप बड़ा चिढ़ रही थी।
इसको क्या कहते हैं आप? नहीं नहीं, आप मैं नहीं छोड़ूंगी आपको। क्या कहते हैं इसको?
अरे अभी कर्नाटक में संदीप ने काजल पर एसिड डाला है,
आप बताइए, आप बताइए इसको क्या कहते हैं? आप
जी
एक हफ्ता नहीं गुजरा।
क्या कहते हैं इसको?
अरे मैडम सुन लीजिए, यही तो आपको हजम नहीं होती है भाजपाइयों को,
जी जी
यहाँ पे कि लव जिहाद है?
सच सुनना पसंद नहीं करते हैं।
जी
बोलिए, मुंह से बोलिए ना, बोलिए कि लव जिहाद है।
एक लड़का संदीप का कर्नाटक का, उसने हफ्ता भर के बाद, हफ्ता भर भी नहीं
जी
क्यों कहते हैं कि लव जिहाद
हुआ,
जी
क्यों कहते हैं कि लव जिहाद केवल
कर्नाटक में काजल पे एसिड डाल दिया।
जी
तथाकथित है?
अरे यही तो कह रहे, शर्म करिए कुछ,
क्यों कहते हैं?
जी
ये सारी जनता जानती
आप लोग झूठ परोस रही थी,
जी
है कि आप लोग
हम सुन रहे थे,
जी
सीखते हो,
अब सच आपको बर्दाश्त नहीं हो रही है।
ठीक है
सिखाते हो, ये बहुत गंदा करते हो आप लोग।
आप झूठ बोल रही थी, हम सुन रहे थे, अब हम सच बोल रहे हैं, आपको बर्दाश्त नहीं हो रही है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक ठीक है ठीक है ठीक है
मैडम सुन लीजिए, एक हफ्ता नहीं, एक हफ्ते के अंदर
सच, आप झूठ बोलते रहते हो, आप तो झूठ के ठेकेदार हो।
ठीक है ठीक
फंस गए आकर के, अब
संदीप ने काजल पे एसिड डाला, उसके भाई
ठीक है ठीक है
आप चिड़चिड़ा रहे हो मतलब में फंस गए आकर के, अब सफाई दे रहे हो।
का ऑथेंटिक लिखित बयान आया
क्या मतलब है इसका सफाई
ठीक
कि
देने का?
है ठीक है
अभी तो आप कह रहे लव जिहाद होता ही
संदीप लड़के ने काजल पे एसिड डाला,
ठीक है
नहीं है। अब मैंने दो चार उदाहरण
वो खत्म हो गई
जी
उठा के दे दिए, आप
और आप उसकी बात कर रही है।
हाँ
चिल्लाने लगे बैठ करके।
यही तो कह रहे, शर्म कीजिए,
ठीक है
क्यों चिल्ला रहे हो आप?
आपके जहन में हिंदू मुस्लिम भरा हुआ है,
क्यों चिल्ला रहे हैं आप?
ठीक है
अब नहीं समझ में आ रहा है
इसलिए आप हर चश्मे से हिंदू मुस्लिम देखती है,
चल ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
कि लव जिहाद क्या होता है।
आप हर चश्मे से हिंदू मुस्लिम देखती है।
चल ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मेरा भाई ठीक है
बात यह है गौरव जी सुनिए,
शर्म करिए आप, आपको शर्म करनी
जी
ये सर्वे ने पहले तमाम सरकारी स्कूलों का सर्वे कराएं,
चाहिए। सोच लीजिए कि किसको शर्म करनी चाहिए। जनता डिसाइड करेगी कि आपको
जी
उसके बाद मदरसों का सर्वे कराएं,
शर्म करनी चाहिए कि सभी को शर्म करनी चाहिए।
जी
सरस्वती शिशु मंदिरों का सर्वे कराएं जहां पर नफरतें फैलाई जाती हैं।
जी जी
आप कुरान आप पढ़िए, हिंदी में भी कुरान
नफरतें फैलाई जाती है।
चल ठीक है ठीक है
मौजूद है, आप पढ़िए, उसका अध्ययन करिए, आपको फिर लगेगी सच्चाई क्या है।
चल ठीक है ठीक है
अध्ययन करने की आपको
ये खाली टीवी में बैठ के झूठ
ठीक है ठीक है
आवश्यकता है, क्योंकि आप मदरसे
परोसने से कुछ नहीं होता
ठीक है
से पढ़े हुए
मैडम,
ठीक है
हैं, जहाँ केवल कुरान के अलावा कुछ नहीं
झूठ परोसने
ठीक है
पढ़ाया जाता।
से कुछ नहीं होता।
ठीक है ठीक है आमिर भाई ठीक है ठीक है ठीक है
अध्ययन करिए आप तथाकथित अशिक्षित है,
आप भी तथाकथित अशिक्षित है, तथाकथित
चलो ठीक है ठीक है। आप
तथाकथित पढ़े लिखे
शिक्षित है
सभी का
इसीलिए आपको समझ में नहीं
आप तथाकथित
इस कार्यक्रम में जुड़ने के बहुत बहुत
आ रहा है। पढ़िए
शिक्षित है,
धन्यवाद।
करके।
नॉन एजुकेटेड है आप।
अंकुर भाई अपनी बात जी, अंकुर भाई अपनी बात 30 सेकंड पूरी करिए, जल्दी करिए, बोलिए
एक मैं बड़ी खामोशी के साथ एक बात कहना चाहता हूँ कि सब जिहाद शब्द का प्रयोग किया जा रहा, मेरे भाई जहाँ पे प्यार होता है वहाँ जिहाद नहीं होती, और जहाँ जिहाद होती है वहां से जिहाद होती है, प्यार का वहाँ कोई नामो निशान नहीं होता।
जल्दी बोलिए भैया।
तो भारतीय जनता पार्टी की प्रतिनिधि महोदय को जानना चाहिए कि हिंदुस्तान जो है प्यार पे और धार्मिक विश्वास पे चलता है,
अंकुर भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, यही भाजपाइयों को समझने की जरूरत है।
ठीक है
यहाँ लव जिहाद की कोई बकत नहीं है।
ठीक है ठीक है
यहाँ पे अगर कोई दिखता है तो प्यार, मैत्री और पारस्परिक
आइडेंटिटी छुपा के क्यों किया जाता है? आइडेंटिटी क्यों परिचय नहीं दिया
नहीं, ये
विश्वास का रिश्ता है, और इसको खंडित मत
उस लड़के ने? क्यों
भाजपाइयों का लफ्ज then
कीजिए। जय हिंद, जय भारत।
परिचय नहीं दिया अंकिता को?
है, ये उन्हीं का जुमला है रटा
क्यों परिचय नहीं दिया
ठीक है
हुआ, ये जुमलेबाज लोग हैं।
दिल्ली वाली लड़की को? क्यों गोली मार दिया जानने के बाद मुझे इसका जवाब दे दीजिए, मुझे इसका जवाब दे दीजिए।
अरे इनकी रग रग में नसरत में जुमले समाये हुए हैं, ये नया जुमला लेके आते हैं, ये
मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि कभी
ठीक है, ठीक है,
15 लाख का भी जुमला लेके
भी ऐसे हिंदू
ठीक है, ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया।
आते हैं,
सरकार नहीं
आप सभी का
जिहाद का जुमला लेके
होगी कि बात
इस कार्यक्रम में
आते हैं।
करने के लिए
जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस चर्चा के माध्यम से हम ये जानना चाह रहे थे कि ये मदरसों का सर्वे क्या है, उस सर्वे के माध्यम से सरकार क्या करना चाहती है। सरकार का एक अहम जो यहाँ पर कदम है वो इसलिए है कि सरकार का कहना ये है कि वित्त पोषण कहाँ से हो रहा है, तालीम कहाँ से मिल रही है, शिक्षा का स्तर कैसा है, बच्चे कितने पढ़ रहे हैं, और अगर वहाँ पर कमी है तो उसको बेहतर किया जाए, अगर वो श्रेणी लायक हो तो उसको मान्यता भी दी जाए। फिलहाल यहाँ पर जो आरोप प्रत्यारोप का दौर रहा है वो हमने अपनी चर्चा में देखा किस तरह से यहाँ पर जो सर्वे का मामला था वो पूरी तरह राजनीति के ऊपर चला गया। राजनीति गर्म होती रही और लगातार यहाँ पर हिंदू मुस्लिम से लेकर चर्चा से लेकर और अनुच्छेद से लेकर सारी बातें की गई, पर अभी तक ये स्पष्ट नहीं हो पाया कि जो सर्वे है उसके लिए जो राजनीतिक दल हैं उनकी मंशा क्या है। क्या वो सर्वे का स्वागत करते हैं? अगर स्वागत करते हैं तो फिर आरोप प्रत्यारोप क्यों? अगर आरोप प्रत्यारोप है तो स्वागत क्यों? यहाँ पर मंशा क्या होने वाली है, सर्वे के बाद रिपोर्ट क्या आएगी और योगी सरकार क्या कदम अगला उठाएगी, ये वक्त बताएगा। पर फिलहाल एक साफ बात साफ है, अगर शिक्षा के कायाकल्प को लेकर या कुछ बेहतर करने को लेकर कोई कदम उठाया जाता है तो उसमें समीक्षा तो होनी चाहिए, पर अगर वो कदम बेहतर है तो उसका स्वागत भी होना चाहिए। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।